So good evening, good evening everyone. कैसे हैं आप लोग? I just hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे एंड uh, आप सबों का आज इस डिजिटल हॉल में मैं वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम सब इस हॉल में एकत्रित हुए हैं एक बहुत ही जबरदस्त सत्र के लिए। मेरा नाम अजय है, Ajay Kumar Jha, एंड uh, आज इस मीटिंग का होस्ट हूं। फ्रेंड्स, आज ऑलमोस्ट दो वर्षों के बाद कोविड, आपको याद है मार्च 2020 में शुरू हुआ था और आज लगभग दो ढाई वर्षों के बाद हम पहली बार बीबीएस का मजा लेने जा रहे हैं। बीबीएस जिसको देख देख करके मेरे जैसे कई लीडर्स बिजनेस में ग्रोथ लेते चले गए हैं। आज के जो स्पीकर हैं उनके बारे में क्या बताऊं, है ना, हम सभी लोग उन्हीं के ऑर्गेनाइजेशन से हैं, हम सभी लोग उन्हीं की टीम से हैं, लेकिन हम में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने उनको अभी सामने से देखा भी नहीं है, अभी वो मिल भी नहीं पाए हैं। तो आज आपको उनको जानने और पहचानने का भी मौका मिलेगा, साथ ही आपको उनसे सीखने का भी मौका मिलेगा। आज से कुछ वर्ष पहले मैं वो मेरे जीवन में आए थे और उन्होंने मेरे जीवन को बदल करके रख दिया है। फ्रेंड्स, मैं उनको जरूर वेलकम करना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले उनके बारे में दो लाइन बताना भी चाहता हूं और साथ ही उनका एक वीडियो प्ले करना चाहता हूं ताकि आप उस वीडियो के माध्यम से देख सकें कि ये कितनी बड़ी हस्ती है, कितने चीजों को उन्होंने हासिल किया है, अचीव किया है। आ, उनका नाम है श्री Omprakash Yadav एंड आ, उनकी पत्नी का नाम है सरिता मैडम। सर जो है वो बेसिकली बिहार प्रशासनिक सेवा से थे, लेकिन अभी कुछ वर्षों पहले उनका प्रोन्नति जो है वह भारतीय प्रशासनिक सेवा में भी हो गया है। मैडम आ, बहुत ही हाईली एजुकेटेड हैं, बट हाउसवाइफ थी। इस बिजनेस में आने के बाद वो एंटरप्रेन्योर हो गई हैं। मैं बहुत ज्यादा समय नहीं लेते हुए एक वीडियो उनका प्ले करना चाहता हूं और फिर सीधे उनको आपके अच्छी तालियों के साथ बुलाना चाहूंगा। आइए पहले देखते हैं वो वीडियो।
जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत।
नजर में ख्वाबों की बिजलियाँ लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम। हवा के झोंकों के जैसे आजाद रहना सीखो। तुम एक दरिया के जैसे लहरों में बहना सीखो। हर एक लम्हे से तुम मिलो खोले अपनी बाहें। हर एक पल एक नया समा देखें ये निगाहें। जो अपनी आँखों में हैरानियाँ लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम। दिलों में तुम अपनी बेताबियाँ लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम।
फ्रेंड्स, यह वीडियो जो है वह 2018 में शूट किया गया था, लेकिन मैं जितनी बार देखता हूँ उतनी बार रोमांचित हो जाता हूँ। आज हम सब इस हॉल में उस शख्स को नजदीक से उनके बारे में जानेंगे भी और उनसे लास्ट में यह सीखेंगे भी कि वह डायमंड तक कैसे गए हैं। आइए एक जोरदार तालियों के साथ सारे लीडर्स से मैं रिक्वेस्ट करता हूं अपना वीडियो ऑन करें और एक जोरदार तालियों के साथ स्वागत करते हैं श्री Omprakash Yadav जी का।
नमस्कार <clears throat> सभी को मेरा बहुत नमस्कार। I hope I am audible, मेरी आवाज स्पष्ट हो रही होगी।
बिल्कुल।
आ, अजय जी ने ठीक कहा, यादों के झरोके में पुनः हम लोग वापस चले गए थे इस वीडियो को देखकर। संघर्ष की कहानी, संघर्ष की दास्तान हमेशा आदमी को प्रेरित करती है और उत्प्रेरित भी करती है। आ, अजय जी ने मेरा परिचय कराया। मेरा नाम Omprakash Yadav है और आप सब लोगों को मैं यहाँ से अभिनंदन करता हूँ, आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ, आप सब लोगों को नमस्कार करता हूँ। <clears throat> संक्षिप्त परिचय अजय जी ने दिया। मेरा जन्म धनबाद में हुआ, फादर हमारे वहीं थे, हम लोगों की कोयलरी थी। ये, ये पाँच सात मिनट में मैं अपनी स्टोरी आपको तुरंत शेयर करूंगा। इस स्टोरी को शेयर करने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद है। वो मकसद कुछ अपने बारे में कुछ इडिफाई करके अपनी प्रशंसा करना नहीं है, अपितु यह है कि जीवन एक सफर है और उस सफर में आप कहाँ से शुरुआत करते हैं, किन राहों पर चल के आगे बढ़ते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं होता है। महत्वपूर्ण ये होता है कि उस डगर में, उस सफर में कितने मंजिलें आई, कितने साथी आए, आप लगातार टिके रहे, आप कहाँ थे ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप जाना कहाँ चाहते हैं वो महत्वपूर्ण है। <clears throat> जन्म मेरा धनबाद में हुआ, कोलफील्ड में। उस दिन, उन दिनों बिहार और झारखंड एक ही राज्य हुआ करता था। और फिर मेरी पढ़ाई लिखाई आरंभिक वहीं हुई और इनफैक्ट जन्म से थोड़ा सा पहले थोड़ा सा और ज़रूर बताएँगे कि हम लोग बहुत ही बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से हैं। एसेंशियली हम लोग रहने वाले नालंदा ज़िले के हैं। कई बार मैंने स्टोरी बताई है, लेकिन बहुत सारे नए लोग हैं जो हमको देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे। तो हमारा पैतृक आवास नालंदा ज़िले के एक छोटे से गाँव में है, जहाँ हमारे दादाजी अपने पाँच पुत्रों के साथ अत्यंत हम्बल, इनफैक्ट मैं कहूँ गरीबी में हम लोगों ने वहाँ से हमारे पिताजी ने सफ़र की शुरुआत की। 1929 में उन्होंने मैट्रिक पास किया। उन दिनों मैट्रिक पास करना एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती थी। गरीबी के कारण वो पढ़ नहीं पाए, आगे पढ़ना चाहते थे। तो हम लोगों का थोड़ा गाय दूध वूध का व्यवसाय था। व्यवसाय क्या कहिएगा, दूध बेच करके गुजारा होता था। दूसरे खेत में हमारे दादाजी और पिताजी का और सब भाई लोग मजदूरी करके हम लोग आगे बढ़े। पिताजी गाय का एक बछड़ा बेच के धनबाद चले गए। 1934 की घटना है। धनबाद में भूकंप आया, कोल माइंस में बहुत सारे लोग काम करते थे, वो छोड़ के भाग गए और वहीं एक अपॉर्चुनिटी इनके साथ मिली। इसलिए हमेशा याद रखिए कि जब ईश्वर कोई चुनौती देता है तो आपके साथ अवसर ज़रूर देता है। It will always give you an opportunity if the God poses a threat, a challenge before you. तो उस चुनौती के कारण पिताजी को कोल माइंस चलाने का मौका लग गया और उन्होंने कोल माइंस को बहुत सक्सेसफुली, बहुत ईमानदारी से चलाया और परिणाम ये हुआ कि बहुत कम समय में वो बहुत ही आगे बढ़ गए, बहुत ही उन्होंने तरक्की की और सब कुछ अच्छा चलने लगा। इसी बीच 1960 63, 64 में हमारा जन्म हुआ और जब जन्म हुआ उस वक्त हम लोग बहुत एफ्लुएंट थे। चौदह चौदह कोलरी उस वक्त एम्बेसडर गाड़ी, मुझको याद है विलिस जीप हुआ करता था, राइट हैंड ड्राइव। मुझको तो गाड़ियों के के रजिस्ट्रेशन नंबर भी याद है, बी आर आर निन्यानवे चौदह, बी आर डब्ल्यू ग्यारह इकतीस, मार्क थ्री सबसे टॉप मॉडल की एम्बेसडर गाड़ी आई थी, वो खरीदी गई थी। मुझको तो पेट्रोल का दाम भी हल्का हल्का याद है कि दो रुपये दस पैसे में एक गैलन पेट्रोल मिलता था। एक गैलन का मतलब पांच लीटर पेट्रोल दो रुपये दस पैसे में मिलता था। मैं स्टोरी आपको ये बताता हूं कि जीवन का सफर स्नेह स्नेह धीरे धीरे बढ़ता है, उसको फील करने की जरूरत है। डेस्टिनी, मंजिलें बहुत महत्वपूर्ण होती है, लेकिन मंजिलों से महत्वपूर्ण रास्ते होते हैं। इसलिए देखिएगा, जब आप गाड़ी चलाइएगा तो रास्ते को अगर आप इंजॉय करना शुरू कीजिएगा तो आपकी मंजिल बड़ी आसान हो जाएगी। लेकिन अगर रास्ते सिर्फ मंजिल पर नजर होगी, रास्ते को एंजॉय नहीं कीजिएगा तो बहुत मजा नहीं आएगा। तो रास्ते भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो वहां से सफर शुरू हुआ। फिर जब मैं मैट्रिक पास किया तो उस वक्त एक बहुत बड़ी घटना हुई और स्वर्गीय इंदिरा गांधी उस वक्त प्रधानमंत्री थी और उन्होंने राष्ट्रीयकरण कर दिया, नेशनलाइजेशन कर दिया और हम लोग सब लोग की कोयलरी बारह बजे रात में नेशनलाइज हो गया। और अचानक से जो शख्स उस जमाने में करोड़पति था जिसके पास चार चार पांच पांच गाड़ियां थी, हम लोग अचानक रोड पर आ गए और हमारे फादर को उसी कोयलरी में क्लर्क की नौकरी करनी पड़ी जिसके वो मालिक थे। ये वक्त का पहिया जब घूमता है ना तो बहुत बहुत कुछ उलट से पुलट कर देता है। इसको याद रखिए, इसको हमेशा याद रखना है, हर चीज में एक संदेश है। तो कोयलरी नेशनलाइज हो गया, हम लोग संघर्ष की कहानी शुरू हो गई। जब मैं मैट्रिक पास किया तब तक आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो चुकी थी। ज्वाइंट फैमिली थी, सारे भाई और बहन, ग्यारह बहनें थी ज्वाइंट फैमिली में, सात भाई थे, सबकी शादी विवाह करते करते जब मेरा पढ़ने का वक्त आया तब तक हमारे पास कुछ नहीं था। दोस्तों, इसी पटना शहर में हम अपने सपनों के साथ आए और ताने बाने को हमने बुना। उन सपनों को लेकर के पटना शहर में आए जहां मेरे पास रहने को ठिकाना नहीं था। मुझको याद है जब मैं मेडिकल की तैयारी कर रहा था, मैं डॉक्टर बनना चाह रहा था, लेकिन हमारे फादर ने कहा कि डॉक्टर नहीं बनो, तुम आईएएस बन जाओ। देखो, पावर ऑफ स्पोकन वर्ड्स होता है। कोई सीड आपके दिमाग, उस पर बात हम करेंगे, कोई एक सीड आपके दिमाग में, आपके मस्तिष्क में, आपके जहन में कहीं डल जाएगा और वो सीड कहां जर्मिनेट कर जाएगा, आपको कहां लेके चला जाएगा, आपको पता भी नहीं। मेरे फादर का कहा हुआ एक शब्द चरितार्थ हो गया। मेडिकल का एग्जाम देने के लिए बिहार शरीफ शहर में पचास रुपए महीने में एक छोटा सा एक रूम हम लिए थे जिसमें पंखा भी नहीं था, और मई जून में हमने तैयारी की थी। वो संघर्ष आपको इसलिए बता रहे हैं कि जब भी संघर्ष होगा तो समझिए ईश्वर आपको बड़ी उपलब्धि देने वाला है। ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. उसके बाद चीजें बदलनी शुरू हुई, आ, हम पटना आ गए और सिविल सर्विसेज की तैयारी करना शुरू कर दी। मुझको याद है इसी शहर में कई शाम हम भूखे बिना खाए हुए तैयारी करते रहे। जब गर्मी लगता था तो बाथरूम में शावर खोल देते थे और पंखा लगा देते थे कि कूलर का हवा आएगा। अब सोच करके देखिए, जमी फर्श बहुत गर्म हो जाता था तो उसको गीला करके और उस पर सोते थे। हम लोग चार दोस्त थे, एक कंबल और एक दरी था जिसमें तीन ही आदमी सो सकता था। अब सोच करके देखिए, तीन आदमी सोते थे जाड़ा में और एक आदमी जा करके पढ़ता था। वो इसलिए नहीं पढ़ता था कि उसको पढ़ना है, बल्कि इसलिए कि तीन आदमी के सोने का जगह था। इन संघर्षों से धीरे धीरे आगे बढ़े। Anyway, to cut the story short, आप जानते हैं, फिर हम नौकरी में आ गए, जॉब में आए तो लगा कि सब कुछ बढ़िया है, सब कुछ अच्छा भी हुआ, हमारे पिताजी के सपने पूरे हुए, हमारे माता जी के सपने पूरे हुए, फिर हमारी शादी हुई। लेकिन हमारे फादर इस सफलता को देखने के लिए बहुत दिन तक नहीं रह पाए, उनकी उम्र हो चुकी थी और शादी के एक दो महीने के अंदर उनका निधन हो गया। पिताजी चले गए, मेरी माँ रही, माँ मेरे साथ रही। उसके बाद फिर माँ का भी निधन हो गया छः सात साल के बाद। इस बीच में दो बच्चे हुए, हमारे दो बच्चे हैं, बेटा यश वो ग्रेजुएट पीजी करके दिल्ली में वो कंटेंट राइटिंग का काम करता है, प्लस लेक्चरर बनना चाहता है। मेरी बेटी मास कम्युनिकेशन में बहुत अच्छा कर रही है, अभी गुजरात गई हुई थी फ्लड और उन चीज़ों पर डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए, फिर भी कोलकाता गई हुई है, वो डिस्कवरी चैनल के लिए काम करती है, वाइस चैनल यूएस में उसके लिए काम करती है। So they are doing best in their respective fields, लोग सब लोग कर रहे हैं और इस तरह से जिंदगी चलना शुरू हुआ। मैं आपको ये चाहता हूँ, में हम क्यों आए, ये बड़ा महत्वपूर्ण है आपके जानने के लिए। This is very important for you to know as to अगर इतनी अच्छी नौकरी में तो फिर हमको आने की जरूरत क्यों पड़ी। ये बड़ा महत्वपूर्ण है और ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब तक ये स्पष्ट नहीं होगा कि आप क्यों करना चाहते हैं तो कैसे करने में पूरी जिंदगी निकल जाती है। जो लोग क्यों जानते हैं उसके लिए बहुत सारे लोग कैसे जानने वाले काम करते हैं। आप सोच करके देखिए ना, कोई राष्ट्र का राष्ट्र अध्यक्ष, उसको पता होता है कि वो शासन क्यों करेगा, और इसके लिए लाखों लोग जो ये जानते हैं कि शासन कैसे किया जाता है उसके लिए काम करता है। इसलिए इस चीज को याद रखने की जरूरत है दोस्तों। तो उसके बाद हम जॉब में आ गए और अच्छी अच्छी पोस्टिंग हुई। हम रेल मंत्री के साथ, नाम लेना उचित नहीं रहेगा, कई वित्त मंत्रालय में रहे, वित्त मंत्री के साथ रहे, कई जिलों में बड़े बड़े पद पर रहे। लेकिन इस नौकरी में आने के बाद धीरे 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 हमको हेल्थ चुनौती हो गई, हेल्थ चैलेंज हो गया। प्रशासन और पुलिस में एक बड़ा ही अजीब विडंबना होता है कि जब आपके पास पावर आता है तो हैबिट्स बदल जाते हैं। सिगरेट पीने की आदत थी, कुछ शराब पीने लगे, नॉनवेज बहुत खाने लगे, ब्लड प्रेशर बढ़ गया, हार्ट में प्रॉब्लम हो गया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, ये सब चुनौतियां आती रही। स्ट्रेस लेवल बहुत बढ़ जाता है इस नौकरी में, स्ट्रेस लेवल मेरा बढ़ गया, तो हमको लगने लगा कि पता नहीं फिर क्या हो रहा है। और इसी बीच एक दो घटना हुई, मेरे बैच का दो तीन ऑफिसर का प्री मैच्योर डेथ हो गया। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है। उसका डेथ नहीं होता, वो बहुत आ, मतलब डेथ होना किसी के लिए उसका परिवार को बिखरने जैसा है। जब डेथ हुआ उसका तो हमने देखा कि चूंकि उसकी पत्नी पढ़ी लिखी नहीं थी, तो डेथ होने के बाद उसी ऑफिस में जहां वो हाकिम था उसकी पत्नी को प्यून की नौकरी, अभी भी स्टिल डूइंग जॉब। अभी हाल कोविड में मेरे दो बैचमेट का डेथ हो गया और उसके बेटे को उसी ऑफिस में क्लर्क की नौकरी करनी पड़ रही है जहां का वो डायरेक्टर था। अब सोच करके देखिए क्या चक्र चलता है। तो ये सब जब होने लगा तो हमको लगा कि कहीं हमको भी हो जाएगा तब क्या होगा। जिस नौकरी पर हम इतराते हैं, अच्छी नौकरी है, I am still proud of my job, in fact देश के सर्वोत्तम सेवा में हम, इससे बड़ी कोई सेवा इस देश में है ही नहीं, तो उस सेवा में तो हम हैं। लेकिन मुझको पता है कि जब तक आपकी उपलब्धि, आपकी आमदनी, आपका अचीवमेंट सिर्फ आप पर डिपेंड करता है, आप कभी सुरक्षित नहीं हो सकते। इंडिविजुअल परफॉर्मेंस कभी भी ग्रुप परफॉर्मेंस को रिप्लेस नहीं कर सकता है। यह सत्य है और यह परम सत्य है। और इस तरीके से जब ये घटना हुई तो मुझको लगा कि अगर ये घटना मेरे साथ हो गई तब क्या हो, और हम बहुत चिंतित हो गए।
मेरा इलाज चल रहा था, दवाई ले रहे थे, लॉस ऑफ मेमोरी हो गई, वो सारी चीजें हमने कई सीडी में कही है, मैं उसको शॉर्ट कर देता हूँ। इसी बीच में किसी ने मुझको इस प्रोडक्ट के बारे में सजेस्ट किया और मैं कुछ ढूंढ भी रहा था। तो हम हमारे आ, हम लोग के हमारे जूनियर अफसर थे आ, और हमारे अपलाइन भी हमारे मेंटर भी हैं, प्रेमवत जी, आप सब लोग जानते हैं उनको। तो वो एक दिन हमारे पास आए। इनफैक्ट हमको जो ज्वाइन एक जिस लड़के ने कराया वो हमारा जूनियर सॉरी हमारे उसके फादर हमारे सीनियर कोलीग थे, तो वो हमको कहा कि आप इसका कुछ प्रोडक्ट यूज कर लीजिए, बढ़िया है, और आप ज्वाइन कर लीजिए, हमको कुछ मदद मिल जाएगा। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ, इस बिजनेस में आने के तीन चार तरीके हैं, आओ से, भाव से, प्रभाव से या स्वभाव से, लेकिन टिकिएगा आप अपने स्वभाव से और सिस्टम के प्रादुर्भाव से। इस चीज को हमेशा याद रखना है, टिकना बहुत जरूरी होता है। तो हमको उसने ज्वाइन करा दिया, मैं उसकी मदद करने के लिए आ गया, लेकिन कुछ ढूंढ तो जरूर रहा था, ये बात तय था। ईमानदारी से मैंने नौकरी किया, हम आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म करते हैं, और ये इस बात का हमको फक्र है कि बहुत ईमानदारी से नौकरी मैंने की, कोई दाग आज तक जीवन में नहीं लगा, किसी ने उंगली नहीं उठाई, लेकिन ईमानदारी से नौकरी करने की कीमत भी अदा करनी पड़ती है। कथित रूप से जो भौतिक सुविधाएं होती वो नहीं मिल पा रही। तो हमको लगा कि क्या किया जाए, बेस्ट नौकरी की है, बेस्ट पढ़ाई की है, लेकिन फिर बेस्ट लाइफस्टाइल क्यों नहीं है? हम क्यों नहीं फ्लाइट में ट्रेवल करते हैं? हमारे मंत्री जो हमसे कम पढ़े लिखे थे वो बिजनेस क्लास में ट्रेवल कर रहे हैं, हम उनको सी ऑफ कर रहे हैं, why I am not travelling with flight, हमको क्यों नहीं जा रहे हैं? हमको सिद्धांति समझ में नहीं आ रहा था कि गलती कहाँ हुई। समाज ने कहा पढ़ो, हम पढ़े, समाज ने कहा परीक्षा दो, हम दिए, समाज ने कहा बेस्ट नौकरी में जाओ, हम गए, तो फिर चीजें क्यों हमसे छूटी हुई थी? <coughs> ये बात मेरे को समझ में नहीं आई। लेकिन जब प्रियंवद जी आए, उन्होंने इस बिजनेस के विजन को दिया ना, तब मेरे को समझ में आया कि ओ बात यहां है, बात सिद्धांतों की है। मैं इस स्टोरी को शॉर्ट करूंगा दोस्तों, और आज जो आपसे बात होगी ना, जो अजय जी ने बताया ना कि रोड टू सक्सेस, सफलता क्या है, कैसे होता है, क्या सफलता का मतलब सिर्फ पैसा कमाना होता है, क्या सफलता का मतलब कोई ओहदा होता है, क्या सफलता का मतलब सिर्फ भौतिक सुविधाएं होती है? नहीं। आज उन सफलताओं के बारे में आपसे चर्चा भी करेंगे इस रिकॉग्निशन राउंड के बाद। अभी मैं शॉर्ट कर देता हूं अपनी स्टोरी को। तो इस तरीके से हम इस बिजनेस में आए, लेकिन फिर भी हमको लग रहा था, मेरे मन में एक प्रश्न बार बार कौंध रहा था, और ये शायद आपके मन में भी होगा। इनफैक्ट इस बिजनेस में आने के पूर्व या आने के बाद भी सिर्फ दो ही प्रश्न होते हैं मन में। पहला कि क्या ये बिजनेस अच्छा है, और दूसरा क्या हमसे होगा। यही दोनों प्रश्न, और ये दोनों प्रश्न से आदमी द्वंद करता है, युद्ध स्वयं से होता है। वो किसी को बोलता नहीं है, लेकिन उसको लगता है कि पता नहीं बिजनेस अच्छा है कि नहीं।
बहुत लोगों को देखिएगा, शुरू किया, घर में कोई आदमी आया, आप कर रहे हैं बिज़नेस, नहीं वैसे ही वाइफ थोड़ा बहुत मन बहलाने के लिए हम कर रहे हैं। इसका मतलब वो प्रश्न का उत्तर आपने अभी ढूंढा नहीं है। तो ये प्रश्न मेरे मन में भी था, लेकिन जब प्रियंवद जी ने इसके बारे में बताया कि तो अद्भुत बिजनेस है, in fact it is a package of life, ये मुकम्मल फलसफा है, ये पूरा एक, एक, एक पूरा पैकेज ऑफ लाइफ है, जहाँ हेल्थ है, वेल्थ है, हैप्पीनेस है, पीस ऑफ माइंड है, लोगों को मदद करना है, जितना ऊंचाई आप उड़ सकते हैं, जितना पैसा कमा सकते हैं, जितनी दुनिया घूम सकते हैं, जितने लोगों को मदद कर सकते हैं, you all can do this. ये चीजें जब हमको समझ में आई और हमको एक चीज समझ में आया कि अगर भाई अगर हम प्लेटिनम भी ठीक से चले जाएं तो हमारी सैलरी तो रिप्लेस हो जाएगी। जो सैलरी मैंने 20 वर्षों में कमाना शुरू किया है, इतनी अच्छी पढ़ाई के बाद कमाना शुरू किया है, उसको तो मैं साल भर में रिप्लेस कर सकता हूं। ये जब मेरे को समझ में आया और उन्होंने जब बताया कि 108 कंट्री में बिजनेस है, तो मेरा फेथ लेवल बढ़ा। उसके बाद 17, मुझको याद है 17 जनवरी 2010 एक बहुत बड़ा सेमिनार था। उन दिनों फिजिकल सेमिनार हुआ करता तो फिर फिजिकल सेमिनार होगा, एफईडी बोलते हैं। और उसको जब मैं गया देखने, धीरे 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 मेरे अंदर जो वो प्रश्न कौंध रहा था कि हमको करना चाहिए कि नहीं, हमसे होगा कि नहीं, इन प्रश्नों के उत्तर धीरे धीरे हमको मिल गए। वहां जब सफल लोगों को देखे, एक आईआईटी का इंजीनियर भी कर रहा है, एक बैंक का मैनेजर भी था, एक ब्यूरोक्रेट भी था, एक स्टूडेंट भी था। एक लड़का आया बोला कि मैं मैट्रिक फेल हूं, एक लड़का का एक, एक प्रोफेसर आया, उसकी जब डिग्री दिखानी शुरू की गई स्क्रीन पर तो 2 मिनट तक डिग्री ही दिखाया गया। मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर का कुर्सी छोड़े हुए, जब एक व्यक्ति का डिग्री दिखाया कि बाप रे बाप जादवपुर यूनिवर्सिटी में मैथमेटिक्स का एचओडी भी है, एक आदमी बताया कि सातवें में 7 बार फेल करेंगे, तो मेरे दूसरे प्रश्न का भी उत्तर मिल गया। और जब इन दोनों प्रश्नों के उत्तर मिला कि yes this business is worth to do, ये बिजनेस किया जा सकता है, करना चाहिए, और दूसरा मुझसे भी हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों कभी पीछे मुड़कर नहीं देखे। जनवरी में शुरुआत किए, खूब मेहनत किए, मार्च में इस बिजनेस में हम सिल्वर हो गए। हमको पता भी नहीं था सिल्वर किसको बोलते हैं। और जब पहला चेक आया तो लगभग मेरे सैलरी के बराबर था। उसके बाद फिर गोल्ड गए, रिकॉग्निशन हुआ, फिर अगस्त में प्लेटिनम चले गए। उसके बाद देश की यात्रा शुरू हुई। फर्स्ट टाइम जब मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया गए तो लगा कि इसी को विदेश कहते हैं। इतनी अच्छी नौकरी, इतना अच्छा पद, कभी मौका नहीं लगा, कभी पासपोर्ट भी नहीं बनाए थे, लगता था कि इसकी जरूरत क्या है। उसके बाद दोस्तों चीजें बदलनी शुरू हो गई। आज 10 से 11 साल का बिजनेस हमारा है और इसका भौतिक फैलाव इसका वर्टिकल एक्सपेंशन सब अद्वितीय है, ऑटो पायलट में चलता है, चीजें बदलनी शुरू हो गई। हेल्थ भी मेरा वापस आ गया, इसके न्यूट्रीलाइट प्रोडक्ट से अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा रेगुलेट किए, इसके एसोसिएशन में आए, सारी चीजें आप मेरे फेसबुक पर जा करके आज से 10 साल पहले का फोटो देखिएगा और आज का फोटो देखिएगा, मुझको खुद यकीन नहीं होता है कि ये ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो गया, लेकिन ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, बदल गया और देखते देखते फिर चीजें बदलनी शुरू हो गई। फाउंडर्स प्लेटिनम गए, जब फाउंडर्स प्लेटिनम गए तो I replaced my salary almost double. उसके बाद 2017 में दोस्तों बैठे और कहा कि एमरल्डशिप होती है, तो एमरल्डशिप जब फर्स्ट टाइम एमरल्ड गया, बिलीव नहीं कीजिएगा, पैसा बताना ठीक नहीं रहता है, लेकिन I replaced my salary thrice, 3 से 4 गुना सैलरी रिप्लेस हो गया। और उसके बाद फिर अगले साल डायमंड गया और फिर चीजें बदलनी, फिर बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बनना शुरू हो गया। एक से एक लीडर आए, अब वो समय नहीं है, सील प्रियम आए, उसके नीचे प्रदीप जी आए, अलख जी आए, रवि शुक्ला, उसके नीचे फिर बड़ी टीम बननी शुरू हो गई। दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में हमारे कलेक्टर थे रामनंदन बाबू, वो आए, फिर पूनम जी आ गई, ब्यूरोक्रेट रामनंदन बाबू 72 साल की उम्र में प्लेटिनम चले गए, पूनम जी फाउंडर्स चली गई, उसके नीचे फिर बहुत सारे लीडर्स आ रहे हैं, सतीश आ गया, उनकी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में कई डॉक्टर्स आ गए, जमुई से बड़ी टीम बन गई। तीसरी ऑर्गेनाइजेशन में हमारा बैचमेट प्रभु राम उस वक्त डीडीसी थे, वो ज्वाइन किए थे, सीरियस नहीं थे, फिर धीरे धीरे सीरियस हुए। उसके नीचे एक शानदार व्यक्तित्व मिल गया हमारे साथ, अजय झा जो आज इसकी होस्टिंग कर रहे हैं, उनका बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो गया, उनके नीचे कई एक लोग आते चले गए। फिर मेरा चौथा ऑर्गेनाइजेशन एक हमारे बिल्डिंग में रहते थे नितेश एंड श्वेता दीक्षित कश्यप, उसके नीचे फिर मेरा भतीजा आ गया, फिर उसके नीचे बहुत सारे लोग आ गए, बांका, भागलपुर, दिल्ली वगैरह की टीम बन गई। उसके बाद हमारा पांचवा लेग आ गया, प्राणवेश जी आ गए, उसके नीचे फिर कई लोग आ गए, छठे लेग में राजीव मोहन शाह आ गए, सुभाष जी, उसके नीचे सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, अब तो गिनती ही संभव नहीं। दोस्तों ये मैंने स्टोरी आपको सिर्फ इसलिए सुनाई, एक शब्द याद रखिएगा, yes one day your life will change. याद रखिए, एक दिन आपका भी जीवन बदल जाएगा, और दूसरा एक क्षण में आपकी जिंदगी बदल सकती है। Yes, one moment can change your life. मुझको नहीं पता है कि आज बैठा हुआ इस हॉल में व्यक्ति किस रूप में हमको सुन रहा है, मुझको नहीं पता है कि वो आज ये कहां से क्या लेकर के जाएगा, लेकिन मैं एक चीज जरूर जानता हूं कि इस एक क्षण में आपकी पूरी जिंदगी को बदल देने की ताकत रखता है। अगर ऐसी ताकत नहीं होता तो कदाचित महात्मा गांधी, जिनको ट्रेन से ठेल दिया, ब्लैक थे, ब्राउन थे, टिकट होने के बावजूद, और वो निर्णय लेते कि चलो सब बर्दाश्त कर रहा, हम भी बर्दाश्त कर रहे हैं, एक क्षण का लिया गया निर्णय देश को आजाद कर। जब बराक ओबामा राष्ट्रपति बने थे, उन्होंने अपने भाषण में लिखा था, फ्रॉम अलबामा टू ओबामा।
उनकी दादी को अलबामा में बस से उतार दिया था इसलिए कि वो ब्लैक और उसके बाद ओबामा जो अमेरिका का राष्ट्रपति बना। दोस्तों, एक क्षण में ज़िंदगी बदल जाती है, एक क्षण में निर्णय हो जाते हैं, एक क्षण में समस्त संसार बदल जाता है। एक क्षण, एक कोरोना कोविड नाइनटीन आया, संपूर्ण दुनिया को लॉक कर एक निर्जी, एक निर्जीव सा, अदृश्य सा चीज़ आपके जीवन और सबके जीवन को बदल दिया। तो क्या आज हम इस क्षण को लाइफ चेंजिंग इवेंट में नहीं बदल सकते? यस, मैंने आज ईश्वर से प्रार्थना की है कि हे ईश्वर, आप अवतरित होइए, माँ सरस्वती मेरे जिह्वा पर आइए, आप यहाँ आइए इस डिजिटल हॉल में और हर उस शख्स को आशीर्वाद दीजिए जो मन से, जो शिद्दत से, जो ईमानदारी से, जो कनेक्ट होकर के पूरी बात सुन रहा है। अगले एक घंटे में जो बात होगी यहाँ से, मुझको नहीं पता है, मुझमें कोई शक्ति नहीं, शक्ति तो उस परम पिता परमेश्वर में है, उस परमात्मा में है, जो हमारे थ्रू और आपके थ्रू, आपके शरीर में, आपके संसार में, आपके जीवन में, आपके जिह्वा में, आपके मस्तिष्क में, आपके पुरुषार्थ में आ जाए और उसके बाद चीजें बदल जाएँगी। दोस्तों, ये मेरी छोटी सी कहानी थी जो मैंने बताई। मैं इसके बाद आपको बताऊँगा कि इस बिजनेस में कैसे कैसे किस किस पिन पर है, प्लान मैं नहीं दिखा रहा हूँ, एक अचीवमेंट प्रोसेस है। आज आइएगा, आप, आप मैंने, मैंने कहा ना कि आओ से, भाव से, प्रभाव से, स्वभाव से आप आइएगा, <coughs> बिजनेस में टिकिएगा, प्रोसेस को अडॉप्ट कीजिएगा और धीरे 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 आप बढ़ने शुरू हो जाइएगा। इसके अलग अलग लेवल्स हैं। जब इस बिजनेस में कोई व्यक्ति प्लेटिनम चला जाता है, एक अच्छे इनकम लेवल पर चला जाता है, जब वो फाउंडर्स हो जाता है, मेंटेन करता है, एक शानदार लाइफस्टाइल हो जाता है। मैं आपको बता रहा हूं, <coughs> हमने दुनिया देखी है, प्लेटिनम का जो अच्छे स्ट्रक्चर से जिस लेवल पर लोग रहता है ना, उस लेवल का ट्रेडिशनल बिजनेस करने में आपको कम से कम पचास लाख रुपया लगेगा। तो आइए अजय जी आपको दिखाएँगे कुछ लोगों को किस तरह के लोग इस बिजनेस में सफल हैं। उनकी छोटी सी पांच से सात मिनट की वीडियो से रैली होगी और जो फाउंडर्स प्लेटिनम एंड अप हैं वो एक एक मिनट का संवाद देंगे। स्टे ट्यून्ड, उसके बाद मैं आ रहा हूँ और मैं आपसे यह चर्चा करूँगा कि अगर आप निर्णय लेते हैं कि yes I want to grow, अगर आप निर्णय लेते हैं कि मुझको भी जाना है, अगर आप निर्णय लेते हैं कि मुझको भी बदलना, अगर आप निर्णय लेते हैं कि बहुत लोगों को हमको भी आगे बढ़ाना, हम अपनी जिंदगी को सिग्निफिकेंट कैसे बना सकते हैं, कि what is the road to success and how can you make your life significant. तो अगले एक घंटे में आप बात होगी और बहुत मजा आने वाला है। So over to Ajay ji, फिर मैं आपके साथ वापस आ रहा हूं पुनः। Thank you Ajay ji, please.
Thank you thank you thank you so much thank you so much दोस्तों, जब आगाज ऐसा है तो अंजाम कैसा होगा आप सोच सकते हैं, है ना? फ्रेंड्स, सच कहा सर ने, जस्ट स्टे ट्यून्ड, आप टिके रहें और इस छोटे से सेशन के बाद एक बार फिर जब वापस सर आएँगे तो अगला पचास मिनट आपके लिए इतना लाइफ चेंजिंग होने वाला है कि बता नहीं सकता आपको। इसलिए क्योंकि आज से कुछ वर्ष पहले जब सर ने बिजनेस की शुरुआत की थी तो वो भी अकेले थे, लेकिन फिर धीरे धीरे उनके कारवान में भी उनके टीम में भी लोग, इतने लोग आते गए आते गए और सफलता के अलग अलग पायदान पर बढ़ते चले गए। मैं तो बहुत जगह पे उदाहरण देता हूँ इनको और इनकी तुलना कभी कभी कर दिया करता हूँ कि भगवान ने इन्हें अपना दूत बना करके मेरे जीवन में भेजा और सिर्फ़ मेरे ही नहीं, मेरे जैसे कई लोगों के जीवन में भेजा। तो आपको अभी उनके बारे में दिखाऊँगा भी। आइए एक बार मैं फिर से सारे लीडर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि हम लोग इस हॉल में बैठे हुए प्रत्येक व्यक्ति के लिए, मैं देख रहा हूँ साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा लोग लगातार बने हुए हैं, उन सबों के लिए एक अच्छी ताली दें, उनका वेलकम है। एंड फ्रेंड्स, जो आज नए हैं, जो आज ज़ीरो पे हैं, जो three six nine twelve fifteen eighteen कहीं भी हैं, आप सबों के लिए ढेर सारी तालियाँ, ढेर सारी तालियाँ। इस बिज़नेस का जो पहला लेवल जिसको पाने के लिए आदमी बहुत एक्साइटेड होता है, उसको सिल्वर लेवल कहते हैं। और सिल्वर लेवल से तीन महीने आप रहते हैं तो गोल्ड कहलाते हैं, छह महीने रहते हैं तो प्लेटिनम कहलाते हैं। चूँकि मेरे पास समय की कमी है, इसलिए मैं उनको जल्दी से जिनकी जिनकी तस्वीर आप आई थी उन सबों की तस्वीर चला करके एक वीडियो आपको दिखा देता हूँ कि कितने सारे लोगों ने ओम प्रकाश सर के ऑर्गेनाइजेशन में ओम प्रकाश सर की सहायता से अपने आप को इस बिज़नेस में ग्रोथ पे मोड पे ले गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप इन सबों के लिए सामूहिक रूप से एक अच्छी ताली दे सकते हैं। मैं जानता हूँ आप सब लोग नाम नहीं पढ़ पाए होंगे, ऑफ कोर्स टेक्नोलॉजी के अपने चैलेंजेस होते हैं, लेकिन ये वीडियो मैं ग्रुप में शेयर कर दूँगा, आप सभी लोग इस वीडियो को फिर से देख पाएँगे। आगे बढ़ते हुए मैं आपको एक एक मिनट में फाउंडर प्लेटिनम्स, रूबी और एमरल्ड से मिलाने की कोशिश करता हूँ। तो जितने भी फाउंडर प्लेटिनम्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली वो पार्टिसिपेंट पे जाकर रेज हैंड कर दें। तब तक मैं स्क्रीन पे जिनको देख रहा हूँ उनको बुला लेता हूँ। चुरेंद्र जी, काइंडली अपने आप को अनम्यूट करें प्लीज।
Yes Chunni ji.
हाँ गुड इवनिंग सभी वर्चुअल ऑडिटोरियम में बैठे सभी लोगों को मेरा सादर अभिवादन। दोस्तों, मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि मैं जब अगर हम इसे कमा लेते हैं तो बहुत होगा, सब सदैव हो जाता है। अब एक चीज मिलता है, इसमें कोई एक चीज आपको नहीं मिलता है, इसमें अपने आप बहुत चीजें मिलने लगती है जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन बड़ा होता जाता है। तो मैं अपने अपलाइन को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने मुझे ऐसा अपॉर्चुनिटी दिया कि वो दस हजार का जो सपना है, पहला महीना सोलह सौ बहत्तर रुपया का चेक से शुरू हुआ और मैं एक अच्छे पद में होते हुए भी मेरी पत्नी का बैंक में अकाउंट नहीं था, आप सोच सकते हैं। और वो सिलसिला शुरू हुआ, जो अपलाइंस ने सपने दिखाए थे वो पूरा होता चला गया और विदेश की जो टूर का जो सपना दिखाया गया था वो भी पूरा हो गया और अभी कित, पता नहीं कितने सपने और पूरे होंगे। इसलिए बस केवल ज़िम्मेदारी लेने की ज़रूरत है और इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन बनना शुरू हो जाता है, रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाता है। आप लोग जो स्पीकर हैं आज उनको सुनिए, डिसीज़न लीजिए, आप लोग सब लोग बहुत आगे जाइएगा।
Thank you thank you so much thank you so much Chunindra ji thank you so much.
धन्यवाद। राजेश्वरी को आप ऑन कर सकते।
मैं स्क्रीन पे अलग जी को देख रहा हूँ। Alakh ji
नमस्कार सभी को, नाम अलख निरंजन कुमार, मेरा बाय प्रोफेशन रहा इंश्योरेंस सेक्टर और अभी लगभग पाँच छः छठा साल मेरा है फुल टाइमर आज के समय में एमवे बिजनेस और रहने वाले हम भागलपुर जिला, थाना बिहपुर, ब्रह्मपुर, जयरामपुर और रहना आवास मेरा भागलपुर आदमपुर में होता है। मैसेज एक मिनट का यही है कि हम लोग बिजनेस प्लान सभी लोग देखे हैं, जितने लोग आए हैं लगभग कहीं न कहीं किन्हीं को दिखाए हैं सब आदमी। इसमें आपका जिज्ञासा तो जगह कि हमको कुछ करना है, कुछ लग रहा है यहाँ करें, लेकिन जिज्ञासा के साथ साथ अगर आपके अंदर प्यास आ जाए उसको पाने के लिए, जैसे प्यासा को पानी देख के कितना छटपटाहट होता है, अगर वो छटपटाहट आप में कितनी तेजी में आता है, कितना आता है, उस हिसाब से आप बिजनेस को उतनी स्पीड में आगे लेके जाइएगा। Thank you, thank you Ajay ji.
thank you thank you so much. Lucky ji हैं प्लीज।
हाँ, नमस्ते भैया। और आज हमारे मेंटोर को बहुत बहुत धन्यवाद इतना बड़ा मीटिंग ऑर्गेनाइज करने के लिए और हम लोग बहुत एक्साइटेड थे। एक लाइन का मैसेज यही है कि सिर्फ़ डेस्टिनेशन का इंतज़ार करने से कुछ नहीं होगा, उसके लिए मेहनत करना पड़ेगा। और जिस तरह से हमारे मेंटोर हम लोगों को ग्रोथ दिलाने के लिए लगे हुए हैं, बस उसको अमल करना होगा, उस पर आगे बढ़ना होगा। Thank you.
Thank you thank you so much friends मैं भी इसी लेवल पे हूँ एंड uh, uh, मैं आपको सिर्फ़ एक लाइन में यही कह सकता हूँ ना इस बिज़नेस में बड़ा बिज़नेस करने के लिए कुछ नहीं सिर्फ़ तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहला आप एक स्वप्न दृष्टा हो आप एक ड्रीमर हो आप ड्रीम देखते हो। दूसरा आप लगातार सीखने सुनने और काम करने के लिए तैयार हो। और तीसरा कोई एक व्यक्ति जो आपके अपलाइन में हो जिसपे आपका भरोसा हो उसके साथ आप अपनी काउंसलिंग कराने के लिए तैयार हो, आप समर्पित होने के लिए तैयार हो। जैसे हम सभी लीडर्स ने अपने आप को ओम प्रकाश सर को समर्पित कर दिया है, ऐसे ही आपको यही करना होगा। फ्रेंड्स, इसके बाद का जो पिन है उसको रूबी कहते हैं एंड रूबी पिन पे हमारे बीच में दो लीडर हैं। अगर वो हैं हॉल में तो काइंडली अपना अनम्यूट माइक हैंड रेज करें ताकि मैं उनको अनम्यूट कर सकूँ, please. Okay, kindly unmute yourself. मैं डॉक्टर वीरेंद्र को देख पा रहा हूँ। वीरेंद्र जी।
Thank you. Audible हूँ मैं?
जी बिल्कुल।
Thank you Ajay ji. Good evening everyone, सबको वेरी वेरी गुड इवनिंग। और आज का मीटिंग uh, जिस तरह से शुरू हुआ है, मुझे पूरी तरह से उम्मीद है कि अगला एक घंटा बहुत जबरदस्त होने वाला है। और uh, तीन तरह की एमवे और अपनी लाइफ के बारे में बताता हूँ। मैं एक डॉक्टर हूँ, पेशे से डॉक्टर हूँ, ठीक ठाक अपने प्रोफेशन में कर रहा हूँ। अगर बिहार पूरे स्टेट के रूप में देखा जाए तो मेरे जैसे तीस से ज्यादा लोग नहीं हैं। और मैं इस हर आदमी के लिए इस बिजनेस में कुछ ना कुछ पर्पस होता है। मेरे लिए भी कुछ पर्पस मुझे दिखा था जिसके लिए मैं इस जुड़ा हूँ। और तीन तरह के लोग आपको मिलेंगे जीवन में। एक जो असफल हैं, चाहे किसी भी कारण से हो, दूसरे जो सफल हैं, और तीसरे जो सिग्निफिकेंट लाइफ जी रहे हैं। तो आज का पूरा चर्चा, पूरा ही टॉक सर ओम प्रकाश बाबू देने वाले हैं कि कैसे आप एक अनसक्सेसफुल लाइफ को सक्सेसफुल लाइफ होते हुए सिग्निफिकेंट लाइफ बना सकते हैं। तो ये बिजनेस अद्भुत इसलिए है कि इसमें हर व्यक्ति के लिए सब कुछ है। वो ऐसा व्यक्ति जो महीने में पांच हजार के लिए तरस रहा हो और वैसा व्यक्ति जो महीने का पांच सौ करोड़ बना रहा हो, हर व्यक्ति के लिए कुछ ना कुछ है। आप ध्यान से सुने, मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको इस पूरे एक घंटे में आपके लिए जो राह है, आपके लिए जो मंजिल है वो मिल जाएगा। Thank you.
Thank you, thank you so much, thank you so much sir. हमारे बीच में fire brand leader leader Ruby pin पे हैं पूनम जी। uh, पूनम जी अगर आप बोल सके कुछ।
हाँ थैंक यू अजय जी। पहले तो सर को बहुत बहुत थैंक यू कि बहुत दिनों बाद सर ने अपने पूरे ऑर्गेनाइजेशन का बहुत अच्छा मीटिंग ऑर्गेनाइज किया है अजय जी के सौजन्य से। इसके लिए अजय जी आपको भी बहुत बधाई है, बहुत ज़रूरी था करना मोमेंटम लाने के लिए पूरे टीम में। और जैसा कि सर के बाद बोलने के बाद हम लोग के लिए कुछ बच नहीं जाता है, लेकिन दो तीन चीज़, क्योंकि हम भी बिहार सरकार के सबसे बेस्ट सर्विस जो होता है उससे आते हैं, करते हैं और एक अच्छे बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, फिर भी इस बिज़नेस को अच्छे से पैशनेटली कर रहे हैं। और तीन चीज हमेशा याद रखिएगा कि आपके लाइफ में आपको आगे ले जाएगा। लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, स्टकअप होगा बिज़नेस आपका, फैमिली में प्रॉब्लम्स आएँगे, बहुत सारे चैलेंजेस आएँगे, मेरे साथ ही नहीं, ये हर के साथ होता है। और उस बीच में ये हर आदमी के साथ, अभी हम एक बायोग्राफी पढ़ रहे थे बिल गेट्स का, बहुत अच्छा उसने पूरे सार लिखा है जो इंदिरा नूई ने भी लिखा है, बिल गेट्स ने भी लिखा है। थ्री थिंग्स आपको बहुत ऊंचाई तक ले जाएगा और वो आदमी भी जो रिचेस्ट होता है, जो बहुत रिनाउंड होता है, स्कॉलर होता है, वो हमारे ऐसा ही आम होता है, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग करता है तो वो खास बन जाता है। आप भी वहाँ जा सकते हैं, हम भी जा सकते हैं। तो बिल गेट्स ने लिखा कि थ्री थिंग्स पे आप अपने आप को कॉम्पैक्ट लगाइए, मेहनत करिए तो आप बहुत आगे जाइएगा। Business at the speed of light, कि जिस स्पीड लाइट का एक लाख छियासी हजार पर माइल स्पीड है, तो उसी तरह से अपने आप को उस स्पीड में हमको ले जाना है। अपना इंटेंस हार्ड वर्क, किसी भी क्षेत्र में आप आगे जाने के लिए आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। ये बिजनेस आपका कोई स्कीम नहीं है और कोई जादू की छड़ी नहीं है कि आपको तुरंत अरबपति बना देगा, ये सब यहाँ कुछ नहीं होता है। आपको इंटेंस हार्ड वर्क, कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और ऑलवेज अपने सामने वाले को इस बिजनेस में हर फोरम में कहा जाता है, उसको आप सुनिए, सामने वाले को हमेशा सुनिए। और हेड एंड हैंड, हमेशा हैंड को आगे करिए। हमारे ओम प्रकाश सर हमेशा बताते हैं कि हैंड आगे ले जाइए, मित्रता करिए उससे और अपने दिमाग से काम करिए, बहुत आगे जाइएगा इस बिजनेस में। Thank you Ajay ji.
Thank you, thank you so much. And friends, हमारे बीच में एक एमरल्ड लीडर भी मौजूद हैं। आ, मैं खोजता हूं, अगर वो हैंड रेज कर दे तो मेरे लिए आसानी होगी। Yes, kindly unmute yourself please.
Thank you, thank you Ajay ji. सबसे पहले ओम प्रकाश सर को आज की इस मीटिंग ऑर्गेनाइज करने के लिए बहुत बहुत बधाई। और इतना जबरदस्त मीटिंग शुरू हुआ है, हम तो कुछ ज्यादा बोलते ही नहीं और ना बोलेंगे भी, बस इतना ही बोलेंगे कि रोने से कुछ नहीं मिलता है, मैं गरीब हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं काम नहीं कर सकता, मैं थका हुआ हूँ, रोने से कुछ नहीं मिलता है, पाने के लिए कुछ करना पड़ता है। और मैं बार बार बोलता हूँ कि एड्स से उतने लोग नहीं मरेंगे, कोरोना से भी उतने लोग नहीं मरेंगे जितने लोग गरीबी से मरेंगे। और गरीबी को मिटाने के लिए इतनी आसानी नहीं है, कोरोना को तो मिटा दिया हम लोगों ने साल भर में, लेकिन गरीबी को मिटाने के लिए कड़ी मेहनत और कड़ा निर्णय चाहिए। हर एक आदमी अपनी गरीबी को मिटा लेगा तो देश की गरीबी मिट जाएगी। Thank you.
So thank you thank you so much leaders और फिर मैं एक बार आप सबों से रिक्वेस्ट करूँगा अपने वीडियो को ऑन करें और आइए एक डिजिटल हॉल में वर्चुअल ताली देते हुए, अच्छी ताली देते हुए वापस से बुलाते हैं आज के स्पीकर ओम प्रकाश सर को।
Thank you so much, thank you so much Ajay ji. आप सभी लीडर्स को, तमाम प्लेटिनम्स, फाउंडर्स प्लेटिनम्स, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। बस अगले 40 से 45 मिनट आप धैर्य से रहें और मैं आज आपके साथ ईश्वर को हाजिर नाजिर मानते हुए अपनी बात शुरू कर रहा हूं। मैं यहां से ईश्वर को आह्वान करता हूं कि हे ईश्वर, आप आए और इस हॉल में हम सबको आशीर्वाद दें। तो आइए उस परम पिता परमेश्वर का नाम लेकर हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैं ज्यादा स्लाइड नहीं दिखाऊंगा, लेकिन ऑफ कोर्स कुछ चीजों को आपको देखने की जरूरत है। जैसा कि आपको स्पष्ट हो रहा होगा, road to success for life of significance. सफलता किस चीज के लिए? सफल आप हो गए, वेरी गुड, बट किस चीज के लिए सफलता? फॉर what? सफलता का मतलब कई बार होता है कि हमने अच्छे पैसे कमा लिए, अच्छा घर बना लिया, अच्छे पद पर चले गए, अच्छे डॉक्टर हो गए, अच्छे इंजीनियर हो गए, तो अगर उसी को आप सफलता मान रहे हैं, it's okay. But now things have changed. Road to success for life of significance, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया ना, तीन तरह का लाइफ होता है, एक एवरेज है, एक अनसक्सेसफुल है, एक माने एक लाइफ ऑफ सर्वाइवल है, एक लाइफ ऑफ सक्सेस और एक लाइफ ऑफ सिग्निफिकेंस है। How many people you are impacting, कितने लोगों को आप प्रभावित कर रहे हैं, यह तय करता है कि आप कितना महत्वपूर्ण हैं। गांधी हर इंसान के जेहन में बसता है क्योंकि गांधी हर आदमी को टच करता है। आप कितने लोगों को टच करते हैं? लाइफ ऑफ सिग्निफिकेंस। देखिए, यहां से मैं अपनी बात शुरू करता हूं। ये तस्वीर स्टीव जॉब्स की है और स्टीव जॉब ने आ, एक स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में चर्चा करते हुए अपनी बात को कहा था। मैं वहीं से अपनी बात को उठाता हूं। उन्होंने कहा था कि जीवन में हर घटित घटना अपने आप में एक डॉट होता है।
अब देख, दे, सोच लीजिए, हमारे फादर का घर से छोड़ के भाग जाना कोई अच्छा तो नहीं था, लेकिन वो स्टीव जॉब्स कहते हैं कि उस डॉट को आप फॉरवर्ड में मत देखिए, उसको बैकवर्ड में देखिए। जब अपने जीवन में गुजरे हुए उन पलों को, उन डॉट्स को आप देखिएगा और उसको कनेक्ट कीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि ईश्वर आपके जीवन की, अल्लाह, खुदा, गॉड आपके जीवन की कहानी लिख रहा है। इस बिजनेस में जानते हैं मजेदार बात क्या है, हर व्यक्ति की एक कहानी, लेकिन समस्या यह है कि आपकी कहानी को सुनेगा कौन। यहाँ आप अपनी कहानी सुना करके लोगों को यह बताते हैं कि yes, if I can do, you can do also, and the whole world listen to your story. कभी-कभी देख करके लगता है कि हम लोगों की सीडी जो लगभग दो से तीन लाख घरों में बज चुकी है, सोचिए कि कितना आनंद आता हो, कितने लोगों को इंपैक्ट कर देते हैं। <clears throat> तो स्टीव जॉब्स कहता है कि जब आपके जीवन में कोई घटना घटे उसको एक डॉट मानिए और ये मानिए कि ईश्वर आपके जीवन का एक रेखा, एक तस्वीर खींच रहा है, और वो जब सारा डॉट मिल जाएगा तो एक खूबसूरत कहानी को जन्म देगा। दोस्तों इसको याद रखिए। इसलिए यदि आपको लग रहा होगा कि ऐसा नहीं होता तो अच्छा होता, तो आपको यह समझना पड़ेगा कि ये गॉड का बनाया हुआ है, ऐसा होगा। क्यों? One day life will change. एक दिन आपका जीवन भी बदल जाएगा। One day your life will change. मैं यहीं से अपनी बात शुरू करता हूं। ये तीन शब्द याद रखिए, will, skill and refill. आपका जीवन कब बदलेगा? और मैंने बताया जीवन बदलने का नाम यह नहीं है कि आप एक करोड़ रुपया, दो करोड़, दस करोड़ रुपया कमा लीजिएगा। नो, <clears throat> आपके कारण कितने लोग बदलेंगे, आपके कारण में कितनी किलकारियां, कितने घरों में खुशियां, कितने घरों में दिए, कितने घरों में आनंद उत्सव मनेगा, कितने जीवन को आप भौतिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से, वैचारिक रूप से, सामाजिक रूप से बदल दीजिएगा, और वही होगा, one day life will change. मित्रों, जीवन को बदलने के लिए तीन चीजों की बड़ी जरूरत है, will, skill and refill. Short में इसको बता देते हैं, फिर इस पर चर्चा करेंगे, बहुत मजा आएगा आपको। विल का मतलब कुछ नहीं है, ड्रीम्स एंड डिजायर्स है, विलिंगनेस टू डू, कुछ करना चाहते हैं। तो सिर्फ चाहने से तो नहीं होगा, आपको स्किल उसके लिए सीखना पड़ेगा, टेक्निक है, पीपल स्किल सीखना पड़ेगा, उसमें कम्युनिकेशन है, लीडरशिप है, फेथ है, टीम बिल्डिंग है, और फिर रिफिल। अरे भैया, निर्जीव चीज में प्रिंटर के इंक को भी रिफिल करना पड़ता है। आप मोबाइल को रखते हैं, सिम को रिफिल करना पड़ता है, चार्ज करना पड़ता है, पेट को रिफिल करना पड़ता है सुबह सुबह। You have to refill, update yourself. किताब, CD, seminar, self image, self awakening, ये चीज है जो आपको रिफिल करता है। तो याद रखिए तीन शब्द, will, skill and refill. Will, जैसा मैंने कहा, ड्रीम्स एंड डिजायर्स, सिर्फ ये देख लीजिए, मैं इस पर बात करता हूं। <clears throat> ये तीन लाइनें याद रखिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन, आकर्षण का सिद्धांत, आप ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली चुंबक हैं। प्रेंटिस मलफोर्ड ये क्या थे और ये प्रोसेस क्या है प्राप्ति का, ड्रीम डिजायर का प्रोसेस क्या है, creating process, believe, ask, believe and receive. आइए इस पर अपनी बात को मैं शुरू करता हूं। दोस्तों, आपने देखा विल, ड्रीम्स एंड डिजायर. एक छोटी सी स्टोरी से अपनी बात शुरू करता हूं। ऑस्ट्रेलिया में एक लेडी थी, सामान्य जीवन चल रहा था, टीवी में काम कर रही थी। उसके फादर का डेथ हो गया, अचानक कोई चुनौती हो गई, एंड she was broke. और उसके मन में विचार आया कि हम सुसाइड कर लेंगे। उसकी बेटी ने उसको एक किताब दी, गेटिंग रिच, वो लिखा हुआ 1935 का किताब, और किताब पढ़ा उसने, और उसके बाद उसने दुनिया को एक सिद्धांत दिया। वो सिद्धांत भारतीय दर्शन में भी उसकी चर्चा मैं करूंगा। <clears throat> कहता है कि जीवन में ये जो दुनिया है, ये जो संसार है, ये जो ब्रह्मांड है, ये जो सृष्टि है, यह नियम से चलता है। There are certain laws to govern. आप सोचिए ना, आप सोए रहते हैं, पृथ्वी घूम रही है, अनवरत घूम रही है, कोई घुमाता है क्या उसको? घड़ी है कि कोई चाबी देता है उसको कि नहीं आज तो चाबी देना भूल गए थे भगवान, तो देखिए ना आज घड़ियन आज जो है वो धरती नहीं घुमाता, आज रातें नहीं हुआ। ऐसा कभी हुआ? वृक्ष लगातार बढ़ता है, निरंतर, कौन सा लॉ गवर्न करता है उसको? नदियां बह रही हैं, अगर उसको रोके नहीं तो बढ़ती जाती। इन सिद्धांत, ये जो सिद्धांत हैं वो सृष्टि के समय से हैं, और सृष्टि जब तक रहेगी, जब तक ये ब्रह्मांड रहेगा, तब तक वो सिद्धांत, वो नियम रहेंगे। और कहता है कि जो सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है, जो इस धरती को चलाता है, जो इस सृष्टि को चलाता है, जो इस संसार को चलाता है, जो हमको और आपको चलाता है, वो सिद्धांत है आकर्षण का सिद्धांत, लॉ ऑफ अट्रैक्शन। इसको अगर आपने ठीक से समझा और इसका ठीक से प्रयोग किया, यकीन मानिए दोस्त, आपको वो सब कुछ मिल सकता है जिसकी तमन्ना, जिसकी चाहत, जिसका डिजायर, जिसका विल है आपके पास, जिसके ड्रीम्स हैं आप, जिसके सपने आपने पाल करके रखे। यह आकर्षण का सिद्धांत है क्या, इसको जरा समझिए, एकदम आम आदमी की भाषा में समझाते हैं, वेरी कॉमन लैंग्वेज। कहता है कि ब्रह्मांड में, ब्रह्मांड एक सैटेलाइट है। आप इसको ऐसे समझें कि मान लीजिए कि रेडियो में आपने एफएम बैंड लगाया 98.3 रेडियो मिर्ची लग जाता है। तो जैसे वो फ्रीक्वेंसी आप लगाते हैं, वो एक सिग्नल भेजता है, इमिट करता है, और सैटेलाइट से उस सिग्नल को पकड़ के वैसा ही इमेज और वैसे ही आवाज़ भेज देता है। जैसे टीवी आप लगाए जी टीवी, तो जैसे फ्रीक्वेंसी आप घुमाते हैं वो जी टीवी का सिग्नल पकड़ के इमेज को आपके पास ला देता है। इसका मतलब क्या है? जो फ्रीक्वेंसी आप भेजे, आकर्षण के सिद्धांत से उसको पकड़ा और उसी को आपके पास भेज दिया। यह सिद्धांत गॉड का भी है, यह सिद्धांत ईश्वर का भी है। आप जो फ्रीक्वेंसी भेजिएगा वो फ्रीक्वेंसी वापस आ जाएगा। आप इसको ऐसे समझिए कि आपके मन में विचार आया, विल, डिजायर आया, और वो डिजायर अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं। अगर आपने अच्छे डिजायर, फर्ज कीजिए कि आप आज एक निर्णय लीजिएगा, आपके मन में एक बर्निंग डिजायर होगा, yes I will go diamond, yes I will go crown, yes I will go founders platinum. ये फ्रीक्वेंसी ब्रह्मांड में इमिट होगा और जैसे इमिट होगा ईश्वर उसको उसी रूप में आपको लौटा देगा। ब्रह्मांड कभी भी उधार नहीं रखता है, जो आप दीजिएगा आपको लौटा देगा। आप आकर्षित कीजिएगा उन चीजों को, आपके जो थॉट्स हैं, आपके जो विल हैं, आपके जो डिजायर है, आपके जो विचार हैं, वो समान चीजों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं और इसी को बोलते हैं आकर्षण का सिद्धांत, लाइक बिगेट्स लाइक। लेकिन इसकी कुछ चीजें हैं जिसको आपको समझने की जरूरत है। लोचा कहां होता है, गड़बड़ी कहां होता है? <clears throat> भगवान के इस सिद्धांत में, <clears throat> आकर्षण के सिद्धांत में कुछ चीजों को डिलीट कर दिया गया है। <clears throat> जैसे जो फ्रीक्वेंसी आप भेजते हैं वो फ्रीक्वेंसी आपकी स्पष्ट होनी चाहिए और इस फ्रीक्वेंसी में नो, नहीं शब्द का प्रयोग नहीं होना चाहिए। आप इसको फिर ऐसे समझिए, आप रेडियो लगा रहे हैं और 98.3 लगाना था आपको रेडियो मिर्ची के लिए और 98.3.1 लगा दीजिएगा, तो कभी रेडियो मिर्ची धरेगा, कभी रेडियो हल्दी धरेगा, कभी मोहम्मद रफी सुनाएगा और कभी लता मंगेशकर सुना देगा और कभी हनी सिंह भी सुना देगा। अक्सर हम लोग यही करते हैं, हम जो फ्रीक्वेंसी गॉड को भेजते हैं उसमें हम ही कंफ्यूज रहते हैं। कैसे? हमको डाउट होता है। जैसे अगर आपको आज हम ये विश्वास दिलाएं कि 2022-23 में बैठा हुआ हर शख्स मिनिमम साल का साल का 12 से 15 लाख रुपया बना सकता है। जो व्यक्ति आज 6% पर है, 6% पर है, वह व्यक्ति भी अगले साल प्लेटिनम चला जाएगा 12 महीने में। अब यह विचार आपके मन में आया, आपके मन में विचार आया कि 22-23 में हम प्लेटिनम जाएँगे तेईस, चौबीस चौबीस, पच्चीस में हम डायमंड चले जाएँगे। अब ये फ्रीक्वेंसी आपने भेज दी, गॉड सुनेगा और वैसे ही चीजें आपके पास लौट आएगा। उसको बोलते हैं, हम आगे उस पर चर्चा करेंगे, आस्क बिलीव एंड रिसीव। जब आप मांगिएगा और विश्वास कीजिएगा तभी आपको मिलेगा। <clears throat> लेकिन होता क्या है, अब हम लोग अपना फ्रीक्वेंसी गड़बड़ाते हैं। फ्रीक्वेंसी क्या भेजे कि 22-23 में प्लेटिनम जा सकते हैं, जाना चाहते हैं, लेकिन नहीं होगा तो गोल्ड भी ठीक है, और ना तो प्लेटिनम तो पक्का चले जाएँगे, 15% भी है तो बुरा नहीं है। अब चार गो फ्रीक्वेंसी आप भेज दिया, भगवान कौन सी आपको भेजेगा? आकर्षण के सिद्धांत को आप गड़बड़ा दिए। 98.3, 98.2, कभी आप विविध भारती लगा रहे हैं, कभी आप रेडियो मिर्ची लगा रहे हैं, कभी जी टीवी लगाए, कभी आज तक लगाए, कभी डिस्कवरी लगा दिए। भगवान ने कंफ्यूज कर जाता, गॉड विल कंफ्यूज कि भाई हमको देना कौन चीज है। सो, आपके जो डिजायर हैं, आपके जो विल हैं, आपके जो ड्रीम्स हैं, स्पष्ट होने चाहिए। चाहिए क्या? और इसको मांगते समय याद रखिए, एक, एक थ्योरी है जिसको बोलते हैं लॉ ऑफ एबंडेंस, प्रचुरता का सिद्धांत। एक बहुत बड़े राइटर हुए, उनका नाम आ, आ, आप सब लोग जानते हैं, जोसेफ मर्फी। उन्होंने एक सिद्धांत दिया और ये महाभारत वगैरह में इसकी चर्चा की गई है। धरती अब संभावनाओं से भरा पड़ा है, हम जितना उपयोग कर चुके हैं अभी तक, जितना टैलेंट, जो टैलेंट भी एक रिसोर्स है, आपके मस्तिष्क में जितना टैलेंट है उसका 0.1% तो आप यूज किए हैं, तो प्रचुर है भगवान के पास। आप ऑर्डर तो कीजिए, आप मांगिए तो। तो पहले ही सोच रहे हैं पता नहीं मांगेंगे कि रेस्टोरेंट में गए तो बिरयानी है आपके पास, कहाँ है? आपको लग रहा है पता नहीं बिरयानी इसको लेग पीस वाला मिलेगा कि नहीं। आप मांगिए नहीं ना डर से। यू आस्क द गॉड, तो क्लियर कट आप मांगे। <clears throat> जब आप मांगिएगा उसमें एक चीज ध्यान देना है, ईश्वर के उस फ्रीक्वेंसी में नो शब्द नहीं है। अब देखिए हम लोग गलती क्या करते हैं, I don't want to be sick, मैं बीमार नहीं पड़ना चाहता हूं। जैसे ही मन में आपका आया, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है कि नो शब्द गायब हो जाएगा, तो आप निकाल दीजिए नो शब्द, तो क्या हो जाएगा, मैं बीमार पड़ना चाहता हूं, मैं इसी पिन पर रुकना नहीं चाहता हूं। तो भगवान क्या जो फ्रीक्वेंसी आप भेजे उसमें नो हटा दीजिए, तो क्या हो गया, मैं इसी पिन पर रुकना चाहता हूं, मैं रुकना नहीं चाहता हूं। भगवान बोल दिए मैं रुकना चाहता हूं, आप रुके हुए। So your desire should be explicit, your will should be, आपके सपने, आपके विचार स्पष्ट होने चाहिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन उसको काम करता है। प्रचुरता का सिद्धांत है, मांगते समय कभी भी हिचकिए नहीं। और कहता है इस ब्रह्मांड के सबसे बड़े चुंबक आप स्वयं हैं, क्योंकि जो आप मांगिएगा, जैसे विचार आप भेजिएगा, वैसा ही चीज लौट करके आपको मिल जाएगा।
आप ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली चुंबक हैं। इस पर थोड़ा सा और एक्सपेंड करते हैं। 1870 की एक बात है, एक बहुत बड़े राइटर हुए, उनका नाम था Prentice Mulford. Prentice Mulford, I think मेरी साउंड क्लियर है, कोई व्यक्ति लिख रहे हैं कि साउंड तो उनके नेट में प्रॉब्लम होगा।
काइंडली कंटिन्यू, कोई चैलेंज आएगा तो आई विल हैंडल, है ना, कुछ नहीं है वैसा, आप कंटिन्यू करें प्लीज।
ओके, सॉरी। सो <clears throat> कहता है कि प्रेंटिस मलफोर्ड ने 1870 में किताब लिखी, उस किताब को आप पढ़िएगा, उस किताब का नाम है थॉट्स आर थिंग्स। आपके विचार ही वस्तुतः वस्तु हैं, यानी जो आप सोचते हैं वो हो जाएगा। योर थॉट्स आर थिंग्स। तो इसलिए याद रखिए, विल पर बहुत बात नहीं करेंगे। आपके पास जो डिजायर है, जो विल है, जो सपने हैं, उन सपनों को आपको पॉजिटिव डायरेक्शन में नो शब्द को हटाते हुए आप भेजिए ब्रह्मांड में, क्योंकि जैसे आप भेजिएगा, जैसे आप भेजिएगा वो लौट करके उसी रूप में आएगा। सो आज से पहली प्रतिज्ञा तो ये करिए कि हम लोग कभी भी जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है उसके अगेंस्ट नहीं काम करेंगे, हम लोग पॉजिटिव वाइब्रेशन भेजेंगे। आज से बोलना शुरू कीजिए, yes I will achieve this, yes I will go crown, yes next financial year I am going platinum, मैं प्री मिशन में क्वालिफाई करूँगा, मैं मिशन गो प्लेटिनम में क्वालिफाई कर रहा हूँ, मैं मिशन गो एमरल्ड में शामिल हो रहा हूँ और मैं आगे जा रहा हूँ। नो शब्द नहीं, कभी भी डाउट नहीं। कहता है कि इस लॉ ऑफ अट्रैक्शन में इस चीज को याद रखिए। तीसरा मैंने लिखा है आस्क, बिलीव एंड रिसीव। क्या कह रहा है ये? कहता है कि ये प्रोसेस है लॉ ऑफ अट्रैक्शन का, मांगने का एक प्रोसेस है। अरे भाई, ईश्वर से, खुदा से, गॉड से आप जाते हैं ना भाई, मंदिरों में जाते हैं, अभी सावन चल रहा है, बाबा को आप जल ढारने जाते हैं तो मांगते हैं ना कुछ, तो बिना मांगे मिल जाता है क्या? नो। तो फर्स्ट थिंग क्या है? आस्क। आस्क के बारे में मैंने बता दिया। आस्क में कभी भी न शब्द या निगेटिव शब्द भूल करके भी नहीं बोलिए, या किसी के लिए खराब चीज नहीं मांगिए। ये नहीं मांगिए कि भगवान ओकरा नहीं दीजिएगा, हमरा दे दीजिएगा। God never send anything wrong, don't ask anything wrong. वो एगो सुने थे ना, एगो सास और पुतोह थी, तो दोनों भगवान के प्रार्थना की, भगवान खुश हुए तो बोले कि भाई मांगो वरदान।
तो दोनों मांगी, तो पहले पुतोह मांगे भगवान से कि भगवान हमको खूब सुंदर बना दीजिए। तो उसकी ससुइया बहुत सुंदर हो गई, क्योंकि सास बोली ना भगवान को कि हे प्रभु हमारा पुतोह को जो दीजिएगा ना उससे दुगना चौगुना हमको दीजिएगा। बोले बहुत बढ़िया है। अब देखिए खेला, बोले हमको बहुत सारा धन दौलत दीजिए, तो ससुइया के और ज्यादा धन दौलत हो गया। बोले हमको खूब माने मैं सुंदर बना दीजिए, खूब सुंदर हो गई। लास्ट में पुतहिया बोली भगवान से कि तीसरा आशीर्वाद अंतिम में मांगो। बोले कि भगवान हमको थोड़ा सा हार्ट अटैक दीजिएगा। तो पुतहिया का जबल हार्ट अटैक होगा, तू जान गई कि मर जाए देकर सब हमरे मिल जाएगा। ऐसा वाला फ्रीक्वेंसी नहीं भेजना है कि भगवान हमको तो डायमंड बनाइएगा बाकी ओकरा लटका दीजिएगा, हमारा फाउंडर प्लेटिनम बनाइए बाकी उसको नहीं बनाइए। Don't ever do this. Ask. Process क्या है? सेकंड थिंग, बिलीव। जो मांग रहे हैं उस पर बिलीव है कि नहीं है? अरे भाई सोच करके देखिए ना, कृष्णा बम मुजफ्फरपुर से हर सोमवार को डाक बम लेके चली जाती, कितना बिलीव होगा उसको। आपको विश्वास है कि नहीं ईश्वर पर? आपको विश्वास है कि नहीं खुद पर? तो विश्वास करना है। जब आप फ्रीक्वेंसी भेजिए, बिलीव, जैसे आज से बिलीव करना शुरू किया, next year all of you those who are even sixty percent can go platinum, will go platinum. भगवान को बोलिए yes I am going platinum. जो प्लेटिनम में बोलिए मैं फाउंडर जा रहा हूं, एमरल्ड जा रहा हूं, जो एमरल्ड बोलिए डायमंड जा रहा हूं, बिलीव से। एंड सेकंड रिसीव। कहता है जब आप मांगिएगा, विश्वास से मांगिएगा तो वो प्राप्त होगा। तो क्या कर्म के बगैर होगा? नहीं। दो तरह के कर्म होते हैं मित्रों, एक को बोलते हैं नॉन इंस्पायर्ड एक्शन और दूसरा होता है इंस्पायर्ड एक्शन। जब आप इस प्रक्रिया को अपनाइएगा तो इंस्पायर्ड एक्शन होगा, आप स्वयं प्लान दिखाने लगिएगा, आप स्वयं डेमो करिएगा। कहता है कोई व्यक्ति अगर शिद्दत से कुछ मांगता है विश्वास के साथ, पूरी कायनात, पूरी सृष्टि उसके साथ षड्यंत्र करता है और पूरी सृष्टि लग जाता है उसको देने। आप मांगिए ना, आपको लेख भी मिल जाएंगे, आपको कस्टमर भी मिल जाएंगे, आपको लीडर्स भी मिल जाएंगे। बाकी मंगे में लजा रहे हैं कि पता नहीं जाएंगे कि नहीं जाएंगे, हो होगा कि नहीं होगा, कोई तो आदमी है नहीं दिखाई पड़ रहा है। अरे भैया थ्योरी ये कहता है कि छह आदमी प्लेटिनम जाएगा तो आप डायमंड जाइएगा, लेकिन वैसा होता नहीं है। होता क्या है मालूम है? जब आप डायमंड जाने का निर्णय लीजिएगा छह आदमी आ जाएगा। जब आप फाउंडर प्लेटिनम जाने का निर्णय लीजिएगा तब टेन थाउजेंड प्लस पीवी होगा। लेकिन गाहे बगाए हमारे मन में वो संशय रहता है। सो रिसीव इंस्पायर्ड एक्शन, आप खुद एक्शन लेना शुरू कर दीजिए। So that is very important. तो ये मैंने पहली चर्चा की विल की। तो मैंने क्या बत-, क्या भी चर्चा की थी आपके साथ? पहला चर्चा किया था विल, फिर ले जाते हैं slide, will, skill and refill. तो अब आइए कि मैंने डिजायर पर चर्चा की, जो विचार है वही आपके शक्ति है। जो विचार है आप भेजिएगा जिस फ्रीक्वेंसी से, ब्रह्मांड से लौट करके वही आएगा। और आप ब्रह्मांड की सबसे शक्तिशाली चुंबक है। याद रखिए, अगर आप डायमंड जाइएगा तभी छह प्लेटिनम को आप चुंबक की तरह खींचिएगा। जब आप क्राउन जाने का निर्णय लीजिएगा तभी आपको चौदह लेग, चौदह फाउंडर्स प्लेटिनम आपको मिलेंगे, वो अट्रैक्ट कीजिएगा। और याद रखिए, योर थॉट्स आर थिंग. मैंने कहा पहले मांगिए आस्क, फिर विश्वास कीजिए, उसके बाद आपको मिलेंगे। उसके बाद आइए स्किल, will skill. Skill का मतलब होता है कौशल, तकनीक। और कायदे से चार स्किल की यहां जरूरत पड़ती है। People skill, basically people skill की ही जरूरत होती है। और ये पीपुल स्किल के ये चार पार्ट हैं। संवाद, कैसे कम्युनिकेट कीजिएगा। दूसरा नेतृत्व शैली, लीडरशिप। तीसरा फेथ, और चौथा टीम बिल्डिंग। ये इस बिजनेस के कॉन्टेक्स्ट में नहीं, जीवन के हर क्षेत्र में, चाहे आप पॉलिटिक्स में क्यों नहीं हो, चाहे बड़े डॉक्टर क्यों नहीं हो, आप बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, आप कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं मरीज से। मरीज आ गया डॉक्टर साहब के पास पीरपैती से, उसको हिंदी नहीं बोले आ रहा है। अब वो कम्युनिकेट डॉक्टर साहब को करना होगा कि केने दर्द करो हो, बाएं की दाहिने, कैसन का दर्द करो हो, टीस टीस मारा हो कि धक धक करो, तब ना डॉक्टर साहब पकड़ेंगे कि इसको हार्ट में प्रॉब्लम है कि गैस हो गया। तो टीस मार रहा है तो गैस होगा, और धक धक कर रहा है तो एकरा माने हृदय का बीमारी। कम्युनिकेशन सब जगह जरूरी है। पॉलिटिक्स में है, नेता है, गए भाषण देने, गए आरा में भाषण देने, और लगे अंग्रेजी में बोले, कुछ समझिए नहीं सकता। कम्युनिकेशन, लीडरशिप और फेथ और टीम बिल्डिंग। आइए इस पर हम चर्चा करते हैं। आप देखिएगा दुनिया एक, एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, इसको जरा देखने की कोशिश कीजिए। ये लिखा हुआ है दुनिया की सबसे बड़ी उद्यमिता इंसान है, लोग हैं। दुनिया का सबसे बड़ा व्यवसाय कौन है? लोग हैं। और संवाद इसकी मुद्रा है, यानी करेंसी है। आप सोच करके देखिए, फेसबुक, फ्लिपकार्ट, अमेजन, जितने व्हाट्सएप, ये किसकी उद्यमिता है? इंसान की उद्यमिता है। इंसान, लोग। दुनिया का सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योर इंसान ही है और दुनिया का सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योरशिप का फील्ड भी इंसान है। इसलिए जो लोग इंसान का बिजनेस करते हैं, जो लोग इंसान के बीच काम करते हैं, वो कभी नीचे नहीं जाते। कहता है कि अगर लोग इंसान एंटरप्रेन्योरशिप है तो संवाद उसकी करेंसी है। बिना मुद्रा के जिस तरह से कोई व्यापार नहीं हो सकता, बिना नोट के कैसे व्यापार होगा, ठीक उसी प्रकार बिना संवाद का उद्यमिता हो ही नहीं सकता। You need to understand the importance of communication, इसको समझने की जरूरत है। तो आइए थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं कि संवाद का खेल क्या है।
वैसे इस पर बहुत बात हो सकती है, लेकिन हम एकदम व्यवहारिक पक्ष में आपके साथ कुछ चीजों को मैं रखना चाहता हूं। फटाक से हम आपके साथ बात करके इसको मैं जल्दी से रैप अप कर दूंगा और उसके बाद जितनी चीजों की चर्चा करनी है उतनी चीजों की चर्चा आपके साथ की जाएगी। लीडर्स हैं, आप इसको ध्यान से सुनिए, कोई बहुत टेक्निकल चीज मैं नहीं बोल रहा हूं, लेकिन आपको समझ में आ जाए। कहता है कि जो संवाद है इसमें तीन चीज का बड़ा महत्व होता है। पहला है शब्द, क्या आप बोलते हैं। दूसरा है शब्द का उच्चारण, टोन ऑफ द वर्ड्स, और तीसरा आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका बॉडी लैंग्वेज, देह की भाषा। ये तीनों चीज मिल करके संवाद बनता है। आपके बड़े अच्छे कंटेंट हैं, लेकिन वॉइस कमजोर है, टोन गड़बड़ है। वॉइस का मतलब होता है versatile, V O V O I C E, versatile oral instrument to communicate and express is called voice. ये उसकी शब्दावली है। तो ये वॉइस तीन चीज से मिलकर, word, tone of voice and body language, ये तीनों मिलेगा तब आपका अच्छा संवाद। संवाद के संबंध में तीन चीज याद रख लीजिए। अगर आप किसी से संवाद करते हैं, बातचीत करते हैं, इस बिजनेस में क्या लोगों को प्लान दिखाना, प्रोडक्ट के बारे में बताना, तो unless and until you express and communicate, आप अपनी बातें नहीं उसको बता पा रहे। देखिए, नेल्सन मंडेला ने एक बार कहा था कि if you speak the language people understand, you will hit his mind, but if you speak the language people speak, you hit his heart. जो लोग जिस भाषा को समझते हैं उसमें बात कीजिएगा तो उसके दिल पर प्रहार हो, उसके मस्तिष्क पर प्रहार हो। लेकिन जो भाषा वो बोलते हैं उसी भाषा में अगर आपने बोला तो उसके हृदय पर प्रहार होगा। और हृदय हमेशा दिमाग से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अरे दिमाग खराब होगा तो पगला करके जिंदा रह जाएगा। हृदय, डॉक्टर साहब, डीएम कार्डियोलॉजी, एक सेकंड बंद होगा, जय श्री राम, खत्म हो जाएगा। Heart is always powerful than the mind. कहता है कि संवाद करते समय कुछ चीजों को ध्यान रखिए। इसको मैं बहुत टेक्निकली बता रहा हूं, बट बहुत सिंपल बता रहा हूं। पहला, राइट अप्रोच। <clears throat> बात करते समय आपका अप्रोच सही है कि नहीं। सही अप्रोच का क्या मतलब? सही अप्रोच का मतलब है कि जब आप संवाद करते हैं तो कुछ शब्दों से परहेज कीजिए। पहला, जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं ना, वो व्यक्ति सबसे महत्वपूर्ण है। मैं अभी आपसे बात कर रहा हूं, पांच साढ़े पांच सौ लोग जुड़े हुए हैं। अगर ये डेढ़ घंटा चला तो कायदे से पांच लगभग साढ़े सात सौ घंटा मैंने लिया। मुझको कोई अधिकार नहीं है आपके साढ़े सात सौ घंटा को बर्बाद करने का, अगर मैं राइट अप्रोच से नहीं बात करूँगा। मेरे लिए you people are important जो लोग अभी जुड़े हुए हैं दे आर इंपॉर्टेंट जो छोड़ दिए वो इंपॉर्टेंट नहीं। You are important right approach उसकी बात ज़्यादा सुनना है। <coughs> राइट अप्रोच का मतलब है तो कुछ शब्दों से परहेज कीजिए। मैं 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 ही फलाना, मैं ही ढेमकाना, मैं ही बीरबल, मैं ही अकबर, मैं ही अलाउद्दीन खिलजी, मैं ही मोहम्मद बिन तुगलक। नो आप सबसे महत्वपूर्ण है। Right approach you are most important इसको बोलते हैं राइट अप्रोच उसके साथ सही से संवाद करके उसके बारे में बात करना, संवाद का सबसे अच्छा चीज़। आप गए, आपके पास बॉडी की है और दुबला पतला आदमी है, उसको ज़रूरत था वे प्रोटीन का, उसको ज़रूरत था न्यूट्रीलाइट डेली का, आपको आप चेरी बायोटिन लेके गए हैं, वो बोल रहा है थक जा, बोले नहीं आपका बाल थोड़ा गड़बड़ स्कीम है, चेरी बायोटिन लीजिए ना। This is not right approach. उसको बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार रुपया आमदनी कमाने की ज़रूरत है और आप बोल रहे हैं आप आइए ना एक करोड़ रुपया आने लगा। That is not right approach. उसके विषय में सोचना है, उसके बारे में बात करना है, वो क्या चाहता है, पहला। दूसरा, क्रिएट बैलेंस। क्रिएट बैलेंस। देखिए एक चीज इसमें बड़ा साइंटिफिक चीज, मैं आज से बहुत दिन पहले किताब पढ़ रहा था, जॉन मैक्सवेल की एक किताब है few connect, many people communicate and few connect. वो कहता है कि अगर 100% संवाद आपको करना है तो एक फॉर्मूला दे देते हैं, जो आप कहते हैं वो 7% मैटर करता है। What you say matter 7% only. The way you say, किस तरीके से आप कहते हैं, ये 38% मैटर करता है। रिसर्च किया हुआ है, हम अपने मन से नहीं बोल रहे। <clears throat> जॉन मैक्सवेल बहुत बड़े, माने कम्युनिकेशन के बहुत बड़े लेखक, दुनिया भर में उनकी बहुत सारी किताबें हैं। तो जो आप बोलते हैं 7%, <clears throat> जैसे बोलते हैं 38%, और लोगों के भेजा में जितना बात गया वो 55%, ये जोड़ लीजिए 100% हो गया। आप बोले जा रहे हैं माथा के ऊपर से, आप लोग पढ़े, आप लोग सब लोग स्कूल कॉलेज गए होंगे, बहुत सारा प्रोफेसर, बहुत विद्वान, बहुत जानकार, लेकिन क्या पढ़ाया आपको पते नहीं चला। क्यों? क्योंकि जो बोला वो साते परसेंट था, जिस तरीके से वो बोला वो अड़तीस परसेंट आपको बतवे नहीं समझ में, पचपन परसेंट गया, पैंतालीस परसेंट आपको समझ में। कुछ समझ में आया जी? तो नहीं सर कुछ नहीं समझ, क्या है तो ऊपर से चल गया। नहीं बोलता है कि सर वो तो बोले ना ऊपर से चल गया, वही समझना। तो ये कम्युनिकेशन का यही मतलब है, जिसके जिस लेवल का व्यक्ति उसी हिसाब से उससे बात करना है। That is called creating balance, creating balance. दूसरा मैंने क्या कहा, संवाद का तीन कंपोनेंट है। पहला राइट अप्रोच, दूसरा क्रिएटिंग बैलेंस, इस पर बहुत बात हो सकती है। एक बहुत अच्छी किताब हम पढ़ रहे थे, डेल कार्नेगी की किताब है। वो कहता है कि पब्लिक स्पीकिंग जो है ना, पब्लिक स्पीकिंग हर व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है। ऐसा मत सोचिए कि खाली जो एमवे बिजनेस में उसी के लिए महत्वपूर्ण। It is, it is important for all, it is for important for doctors, engineer, professors, students, businessman, house wife, house husband. अरे एक बार हस्बैंड जो है, आप सोचिए ना कि वर्ड का खेला, हस्बैंड पत्नी को बोला कि तुम तो आज बड़ी माने कातिल लग रही हो, हस्बैंड तो माने वाइफ खुश हो जाएगी, उसको हो सकता है कि उत्पम उत्पम खिला दे। हस्बैंड अगर बोला क्या तो तुम कातिल लग रही हो, एक के शब्द है। लेकिन अगर वो हस्बैंड बोल दिया तुम हत्यारीन लग रही हो, तो पिटाएगा कि नहीं पिटाएगा? सोचिए, दोनों तो एक के बात है, शब्द का फेला। कातिल में आपको हो सकता है चिकन बिरयानी मिल जाए और हत्यारीन में हो सकता है आप ही का बिरयानी बन जाए। सो दैट इज इंपॉर्टेंट। इसको मेरी बात समझ में आ रही है ना? तो क्रिएटिंग बैलेंस। और अंतिम चीज कनेक्ट, लोगों से कनेक्ट कर पाते हैं कि नहीं आप? देखिए कनेक्ट करने के संबंध में दो चीज याद रखिए। कहता है कि अगर आप अच्छे से कनेक्ट करना चाहते हैं, ठीक से लोगों से कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आपको दो चीज याद रखना चाहिए। पहला है, पहला है ह्यूमर, बातचीत में हास्य रस का प्रयोग। हम अभी बात करेंगे, डेढ़ घंटा बात होगी, तो एक घंटा पांच मिनट हो गया, बीस मिनट और बात करेंगे। अगर हम लगातार ऐसे ही बात करते चले, आपको हंसाए नहीं तो आप बोर हो जाइएगा। तो आप जो संवाद कर रहे हैं, आप कुछ ह्यूमरस होइए, इन्हें कि रंगहीन गंधहीन स्वादहीन लिटमस के जैसा बोले जा रहे हैं। और दूसरा स्टोरी टेलिंग। एक बहुत अच्छे लीडर हैं प्रेम जी के ऑर्गेनाइजेशन में, रविशेखर सिन्हा गुड्डू अति बिट्टू, वो जब भी कम्युनिकेट करता है स्टोरी से कम्युनिकेट करता है। और जिग जगलर लिखते हैं कि अच्छा संवाद, स्टोरी, छोटी छोटी स्टोरीज आपको याद रखनी चाहिए, उसको सुनानी चाहिए। ये मैंने अभी चर्चा की आपसे स्किल की। तो मैंने क्या क्या बात किया, मैंने बात किया आपसे विल की, तीन चीज की चर्चा थी ना, विल, स्किल एंड रिफिल। तो विल की बात हो गई, स्किल की भी बात हो गई। स्किल में लीडरशिप की अब बात करते हैं। व्हाट इज लीडरशिप? मैं जल्दी रैप अप कर देता हूं क्योंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा है। लीडरशिप अलग-अलग लीडरशिप होता है। <coughs> कहता है कि दुनिया में सर्वश्रेष्ठ लीडरशिप क्या है। लीडरशिप पर बहुत सारी बातें हो सकती है, लेकिन मैं उस पर नहीं जाऊंगा। लीडरशिप के संबंध में सिर्फ दो तीन चीज आपको याद रखना चाहिए। लीडरशिप क्या है? कहता है कि तीन चार तरह का लीडरशिप होता है। एक लीडरशिप नौकरी में चलता है, पोजिशनल लीडरशिप। डीएम साहब है, बीडीओ साहब है, सेक्रेटरी साहब है, बकलोलो है तो सेक्रेटरी की बात मानना ही पड़ेगा, पोजिशनल लीडरशिप।
दूसरा है प्रिटेंशस लीडर, बंतुस बनेगा, हम ही थोड़ा अपलाइन है, ये मेरे नीचे ज्वाइन किया है, ये सब शब्द कभी नहीं बोलना है। यहाँ लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके नीचे आप लोग कोई मेरे नीचे नहीं है, हम लोग साथ काम करते हैं। We work together not under, आपके नीचे नहीं कर रहे हैं, ये हमेशा याद रखिए। सबसे अच्छी लीडरशिप जो होती है, जो दुनिया में अब कॉर्पोरेट में भी अपनाया जाता है, उसको बोलते हैं सर्वेंट लीडरशिप। सर्व करना। एक बहुत बड़े सीईओ हुआ करते थे एटी एंड टी कंपनी में, उनका नाम था ग्रीनलीफ, जॉन ग्रीनलीफ। उन्होंने जब सर्वे किया तो पाया कि ये प्रिटेंशस और पोजिशनल लीडरशिप के चलते कंपनियों में बहुत घाटा होता है, आपके भी बिजनेस में घाटा हो जाएगा अगर आप पोजिशनल लीडरशिप को पकड़ के बैठ गए, तो प्रिटेंशस लीडरशिप ठीक से नहीं बतियाए, घाटा हो जाएगा, अच्छे लोग छोड़ के चले जाएंगे। सर्वेंट लीडरशिप, सर्वेंट लीडरशिप क्या है? लोगों को सर्व करना, लोगों को प्यार बांटना, लोगों में विश्वास बांटना, लोगों की सेवा करना। That is what is, that is what is servant leadership. आपके ग्रुप में जो लोग हैं उसको कितना सर्विस दे रहे हैं, जो लीडर है, प्रदीप है, अपने टीम को कितना सर्विस कर रहा है। अलग चीज, उनकी पत्नी रात दिन जोया लगा हुआ है। आपको क्या लगता है कि चाय पिला देने से, कुछ खिला देने से इतना तो खर्चा हो जाता है, तो पंद्रह को चाय पिला दे। You are serving people. Doctor साहब के पास हो सकता है कोई आदमी गया, सर्व कर दिए। अजय जी के पास आया, सर्विंग। इनकी माता जी नहीं रही, हम लोग जाते थे, क्या एटीट्यूड था, वो तो कहीं पढ़ी नहीं थी। और ये सब चीज इनहेरेंट होता है, कोई यूनिवर्सिटी में वो जिग जैगर को नहीं पढ़ी थी, लेकिन जैसे हम लोग जाते थे ऊपर से चाय आ जाए, कभी नाश्ता आ जाए, कभी खाना आ जाए, सर्वेंट लीडरशिप, और तभी ऑर्गेनाइजेशन बनता है। इसलिए इनका परिवार संयुक्त परिवार है, संयुक्त परिवार भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, नहीं चलता है। पुराने जमाने में देखिए ना लेडीज लोग को, दादी को, नानी को, बच्चा को कहानी सुनाता था, दादी की कहानी अब गायब हो गई। चार चार पुश्त रहता था एक घर में, क्या था? सर्वेंट लीडरशिप। जो घर का गार्जियन होता था सबसे लास्ट में खाता था, सबसे लास्ट में अपने बेचे बेटे के लिए कपड़ा लाता, सर्वेंट लीडरशिप। तो लीडरशिप का ये चीज है। इसमें और बहुत सारी चीजें हैं, हम उसकी चर्चा नहीं करेंगे। लीडरशिप की एक सबसे बड़ी समस्या क्या होती है जानते हैं? लीडरशिप की एक सबसे बड़ी समस्या क्या होती है कि आपको, सेकंड पॉइंट है लीडरशिप, आपके नेतृत्व को आपके कुछ लोग, कुछ चीजें आपको चुरा लेगा, आपको पता भी नहीं है। देखिए कुछ चीज है जो दुश्मन है नेतृत्व का, आपको आगे बढ़ना ही नहीं देगा। मैं तीन चार को चीज सुना देता हूं। पहला फियर, डर। आपको डर लग रहा है, बात डर लग रहा है आगे बढ़ के नेतृत्व करने में, फियर, फार्स, फालतू चीज में उलझ जाना। तीसरा है फेंस। फेंस का मतलब होता है घेरा। तुम कम पढ़े लिखो, तुम डायमंड नहीं जा सकते, तुम क्राउन नहीं, तो अंग्रेजी बोलने नहीं आता है, तुम डायमंड कैसे जाओगे? ये फेंस है, घेरा बांध दिया। तुम बांका में रहते हो, तुम कैसे क्राउन चले जाओगे?
तुम हाउस वाइफ हो, तुम नहीं कर सकती हो। फेंस, घेरा लगा दिया। ये चीज बड़ी डेंजरस है, इससे बचिए। दुनिया में कोई घेरा नहीं है, भगवान ने समस्त ब्रह्मांड, समस्त सृष्टि को आपके लिए खोल दिया है। इन बाहों को फैलाइए, आपके आलिंगन में सारा संसार है। फेंस आपके नेतृत्व को चुराता है। फैक्ट्स, कुछ फैक्ट दे देगा। बिहार में तो पांचे सात को डायमंड है। अरे भाई फैक्ट्स नहीं, फैक्ट से थोड़ी चलता है। अगर आपके अंदर नेतृत्व है, फैक्ट तोड़ दीजिएगा। अंग्रेज के समय में एक फैक्ट था कि कोई इंडियन इंडस्ट्री नहीं लगा सकता, टाटा या इंडस्ट्री लगा दिया। फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लीडरशिप इंपॉर्टेंट। आदमपुर से तो कोई नहीं गया, ये फैक्ट है, लेकिन उसको खत्म कर देंगे, क्यों? लीडरशिप से फैक्ट खत्म होता है। एक है फैटिग, थक गए, क्या हाल चाल, चलिए ना निकलता, बड़ी देह में दर्द कर रहा था, थक गए, बड़ी प्लान दिखा दी, पसीना चल रहा है। नेता कभी नहीं ठगता है। देखता है ना इलेक्शन में, बाप रे बाप, ना चर चर पांच पांच गो रैली गर्दा मचाए रहता है, हवाई जहाज से तला धूरी उड़ा देता है। फैटिग। दूसरा फेट, हमारा तो भागे में नहीं था। ये सब नेतृत्व को चुराने वाली चीज है, इनसे बचना है। हमारा भागे में नहीं था, कुछ नहीं, भाग तो आपको भगवान लिखवे क्या, सर्वश्रेष्ठ आप है। फोरकास्ट, भविष्यवाणी, हम बोल दिए तोरा से नहीं होगा, भगवान आप हैं, एक से एमवे बिजनेस नहीं होगा, भगवान है, आप कौन होते हैं उसके बारे में बोलने वाला, कुछ नहीं। इधर लेडीज है अकेले, एक से नहीं होगा, हु आर यू, ये तो स्टूडेंट है ना, हु आर यू, ये तो बहुत बिजी डॉक्टर है, हु आर यू, इनका उम्र साठ हो गया, हु आर यू, कौन फोरकास्ट करने वाले आप? इन चीजों से बचने की जरूरत है। फ्रेंड्स एंड फोज, दोस्त और दुश्मन। हमको याद है पहली बार प्लान दिखाया था, अपना बैचमेट को बुलाए बीस पच्चीस को, चाय पिलाए, प्लान दिखाने लगे, धीरे धीरे सब छोड़ के चला, भाई यार क्या कर दो, थोड़ा सा नहीं होगा। <clears throat> अब उसमें मैक्सिमम लोग रिटायर कर गया। जब हमको देखता कहता यार तुम सही में कर लिए, अगर मैं उस दोस्त की बात सुनता तो हम भी नहीं करते। फोज एंड फ्रेंड्स, दोस्त दुश्मन, फ्रस्ट्रेशन, इन चीजों में सरेंडर नहीं कर। Don't surrender your leadership to these Fs. Surrender अगर करना है आपके नेतृत्व को तो सिर्फ एक चीज को सरेंडर कीजिए और वो है फेथ, आस्था। आस्था जो है ना उद्देश्य की प्राप्ति के लिए बहुत जरूरी होता है। बेसिकली यह जो बिजनेस है ना, विश्वास से आस्था का सफर है। आस्था क्या है? आस्था का मतलब होता है जहां सबूत की जरूरत नहीं हो, आस्था है। खुदा को किसी ने नहीं देखा, गॉड को किसी ने नहीं देखा, ईश्वर को हम नहीं देखे हैं। कौन जानता है कि बाबा धाम में पत्थर में भगवान शंकर हैं कि नहीं, लेकिन आस्था है, लोग चले जाते।
जिस दिन इस बिज़नेस में आपके अपलाइन के प्रति, आपको अपने प्रति, सिस्टम के प्रति आस्था हो जाएगा कि यस हो जाएगा, तो आप चले जाइए। फेथ बोलते हैं उसको। फेथ का मैं जल्दी से रैप अप कर देता हूँ। फेथ के कुछ लेवल्स हैं, अभी आप तुरंत ज्वाइन किए। पहला लेवल क्या है, उसको बोलते हैं नेस्टिंग फ़ेज़। आपको बोल रहे हैं थोड़ा थोड़ा विश्वास होगा, नेस्ट का मतलब घोंसला, आपके मन में थोड़ा सा विचार गया, बाहर निकले दो को प्लान बुलाए, नो बोल दिया, क्या हो गया, टेस्टिंग फ़ेज़। जैसे आप फेथ में बढ़िएगा ना, तो दूसरा स्टेज आता है, टेस्ट करेगा। और टेस्ट करने वाला कोई बाहर का नहीं रहता है, आपका घर का, आपका दोस्त, रिलेटिव, कोलीग, पेड़ का हमें बिज़नेस ज्वाइन की, जमशेदपुर में रहती है नमिता करा से होगा, एक अपलाइन तो रहता भागलपुर में। क्या चीज हुआ, टेस्टिंग फ़ेज़, टेस्ट आपको कर रहा है। सपने को चुराने वाले कोई दुश्मन नहीं होते, पड़ोसी, दोस्त, घर, चचा, मामा। डेक्स्टर ईगर जिसके वंशज हम लोग हैं, डेक्स्टर ईगर दुनिया में नहीं है, हम लोग देखे भी नहीं, उनके नीचे बिल ब्रिट, बिल ब्रिट का एक लेख का एक लेख का एक लेख में हम लोग यहाँ बिल ब्रिट ट्रक ड्राइवर थे। अब सोच करके देखिए, टेस्टिंग फ़ेज़, ट्रक ड्राइवर था, उसका मामा बोला कि अमेरिका में जो आदमी इंटरमीडिएट पास नहीं होता कुछ नहीं कर सकता है, और वो मैट्रिक फेल था। कौन सपने को चुरा रहा था? उसका मामा। याद रखिए ये टेस्टिंग फ़ेज़ है, फेथ का दूसरा लेवल। फेथ का तीसरा लेवल है इन्वेस्टिंग फ़ेज़। आपको कुछ इन्वेस्ट करना पड़े। क्या इन्वेस्ट करना पड़े? करोड़ रुपया नहीं, टाइम इन्वेस्ट। अभी लोग जुड़े, तुरंत बेचैन हो, मच्छर काटने लगा, हम निकल गए। You are investing your time, you have to invest few money. कुछ अच्छी किताबें पढ़नी होगी, अच्छे एसोसिएशन रखने होंगे, इन्वेस्टिंग। उसके बाद चौथा स्टेप होता है अरेस्टिंग फ़ेज़। अरेस्टिंग फ़ेज़ कुछ नहीं है, गॉड का टेस्टिंग फ़ेज़ को अरेस्टिंग फ़ेज़। जैसी कोई बड़ा निर्णय लीजिए, आप निर्णय ले लीजिए सर हम प्लेटिनम क्वालिफिकेशन सितंबर से शुरू कर रहे हैं, घर में कुछ चुनौती हो जाएगा। हम डायमंड क्वालिफिकेशन में घुसे, दो चुनौती होगी। पहले जहाँ पोस्टिंग थे सरकार गिर गई, वहाँ से हटना पड़ा। दूसरा, तीन महीना क्वालिफिकेशन किए थे, चार महीना हमारे अपने बहनों का डेथ हो गया कैंसर से। इसको बोलते हैं अरेस्टिंग फ़ेज़। गॉड जब टेस्ट लेता है तो इसको बोलते हैं अरेस्टिंग फ़ेज़। जब भगवान ऐसी चुनौती आपको दे तो आप सोचिए कुछ बड़ा होने वाला है, क्योंकि भगवान उसको बड़ी चुनौती तभी देता है जब उसको बड़ा होने, आपका बदले हो गया, ट्रांसफर हो गया। Arresting phase and finally cresting phase. जब आप शिखर पर चले जाते हैं, you call cresting phase. ये मैंने इसकी चर्चा की फेथ की। एंड फाइनली मैं टीम बिल्डिंग को दो मिनट में रैप अप करके लास्ट कुछ बातें करके अपनी बात को समाप्त कर दूँगा। मेरे पास दस से पंद्रह मिनट, दस मिनट का समय है। आठ पाँच में शुरू किए थे, I have, I am left with ten fifteen minutes time, मैंने जो वादा किया था, sharp I will finish it off. कहता है टीम बिल्डिंग के संबंध में, अब ये बेसिकली ये बिजनेस क्या है, ऑर्गेनाइजेशन बनाने का नाम है। और दुनिया में वही लोग आगे जाते हैं जो संगठन बनाते हैं। मैंने एक बार चर्चा की थी कि दुनिया में इमारतें बनाई गई, महल बनाए गए, ईंट गारों से, पत्थरों से जोड़ जोड़ करके बड़ी बड़ी इमारतें बनी, लेकिन वो टिकी नहीं, क्योंकि दुनिया में एक ही संगठन टिकता है और वो है लोग का। मैं, मैंने चर्चा की थी जब इमाम बाड़ा मैं देखने गया था लखनऊ में, गाइड बताया कि सर 22 साल ये सुल्तान, 22 साल ये रहा नवाब, और 11 साल इस बिल्डिंग को बनाने में लगा। ईंट गारा जोड़ के इमाम बाड़ा बना, अंग्रेज आया मार के भगा दिया। उसने इन्वेस्ट कहाँ किया था? ईंट गारे और पत्थर में। लेकिन अगर आप इंसान में इन्वेस्ट कीजिएगा, आप कभी नहीं खत्म होगा। गांधी इंसान में इन्वेस्ट किया, गांधीजम बन गया। बुद्ध लोगों में इन्वेस्ट किया, बुद्धिज्म बन गया। प्रॉफिट मोहम्मद इन्वेस्ट किया, एक धर्म को जन्म दे दिया। ईसा मसीह लोगों में इन्वेस्ट किया। मैं किसी धर्म पर चर्चा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन लोगों को बिल्ड करना है। इसलिए मैंने कहा था it is people's business and communication is the currency of this business. So team building, team building के समय में कुछ फैक्ट्स मैं बताता हूँ। एक बहुत बड़े, इनफैक्ट एक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक बहुत बड़े प्रोफेसर हैं। ये, ये आंकड़ा मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ ना कि ऐसी कोई रबिश बात हम नहीं कर रहे हैं। मैं जो बात कर रहा हूँ it is based on facts and figures, ये हो रही हैं। उनका नाम था ब्रूस वेमैन टकमैन। टकमैन खाली याद रखें, उसका थ्योरी का नाम है टकमैन टीम बिल्डिंग प्रोसेस। वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट क्या है उसको बता देते हैं। एक अगेन एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था रोबिन डनबार। नाम भी इंपॉर्टेंट है, समझिए क्या बोलता है। बोलते हैं डनबार, डनबार प्रिंसिपल उसको बोला जाता है। कहता है एक व्यक्ति 150 यानी 150 आदमी से ज्यादा इंटीमेट रिलेशन, क्लोज रिलेशनशिप रख ही नहीं सकता है। 150 आदमी से ज्यादा को आप मॉनिटर कर ही नहीं सकते। इसका मतलब क्या हुआ, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में तो दस ही हजार लोग हैं, तो कैसे होगा? इसलिए कि हर एक डेढ़ सौ, दो सौ पर एक नए लीडर बनाने, वो डेढ़ सौ को देखेगा, फिर उसके नीचे लीडर है, फिर वो डेढ़ सौ को देखेगा, और ऐसे ऐसे हजारों लीडर हो जाएँगे और उनके नीचे हजारों करोड़ों लोग चले जाएँगे। That is called team building. और यही आपसे भी होगा, आप भी कर लीजिए, लेकिन पहले आपको जाना होगा। कहता है इसका 5 स्टेज है टीम बिल्डिंग का, आप चाहे तो लिख लें, और ये होगा आपको। आप घबरा जाइएगा कि साले अचानक क्या हो गया, मैं कुछ नहीं हुआ है। देखिए क्या होता है, पहले स्टेज को बोलते हैं फॉर्मिंग स्टेज। लोगों को प्लान दिखाइएगा, लोग आने लगेगा, जुड़ने लगेगा, फॉर्मिंग, फॉर्म होने लगा, बनने लगा। कोई डॉक्टर आ गया, कोई प्रोफेसर आ गया, कोई इंजीनियर है, कोई तुनुक मिजाज है, कोई बड़ा गंभीर है, कोई बढ़िया बोलता है, कोई नहीं बोलता है, अलग अलग टाइम का आदमी आएगा। कोई लेडी है, कोई जेंट्स है, किसी का हस्बैंड सीरियस नहीं, किसी का वाइफ सीरियस नहीं है, किसी का दोनों सीरियस नहीं है, किसी का बेटा सीरियस है। फॉर्मिंग स्टेज आने लगा। उसके बाद आता है स्टॉर्मिंग। स्टॉर्म का मतलब तूफान।
उसमें देखिएगा बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा। वो आएगा अपलाइन को बोले बस सर वो देखिए ना, वो बढ़िया कपड़े पहने ठीक से सर बातें नहीं करता है, बेहतर वो तो किताबें नहीं पढ़ता, सीडीए नहीं सुनता। स्टॉर्मिंग फेज है। अब अपलाइन घबराने, सर ऐसे ऐसे बोलता है, अरे भैया उथल पुथल हो रहा है। देखिए ना बराती जैसी पहुंचता है तो एक घंटा बड़ा क्रूशियल रहता है, साला फूफा रूस जाएगा, रूस जो रूसा समझिए फूफा है लड़का के, है ना अमित जी, लड़का फूफा बड़ी रूसता है तो रूस जाएगा फूफा, कभी लड़का के दोस्त रूसेगा, साला बराती में कहेगा कि नहीं माला नहीं पहनेंगे, ये हो गया वो हो गया, और जैसी बरमाला हो गया कहाँ जाएगा फूफा, कहाँ गया मौसी, कहाँ गया दोस्त, सब कहानी खत्म। और ब्याह मोर करवा के दिया छोड़ के लेवा वाला कहानी हो जाता है। तो स्टॉर्मिंग फेज है, इसमें भी होगा। तीसरा स्टेज है नॉर्मिंग, इसको झेल लीजिएगा, समझा के बुझा के प्यार से दुलार से, घर का गार्जियन कैसे करता है, दो को भतीजा है लड़ गया नहीं, उसको आप ला के दिए, उसको ला, दोनों को समझा बुझा के मिला। नॉर्मिंग स्टेज नॉर्मल होने लगेगा, सब चीजें नॉर्मल होने लगे। उसके बाद आता है चौथा परफॉर्मिंग। जब नॉर्मल होगा तब परफॉर्म करेगा। तो हम लोग सोचने लगते हैं सर तुरंत आया प्लान नहीं दिखा, अरे भैया तो स्टॉर्मिंग स्टेज में है, अभी तो फटा फटी है, मियाँ बीवी में झगड़ा चल रहा हो, बीवी कर रही है हस्बैंड बे मेरे कहाँ से इतना बढ़िया नौकरी कर रहे थे, कौन बिजनेस आया बाय करने लगे हैं। हस्बैंड बोल रहा है वाइफ को, भाई तू तो सुनवे नहीं करती हो, इतना बढ़िया बिजनेस है। अभी तो वो, वो तो स्टॉर्मिंग स्टेज में है, आप लाइन होके आप बोल रहे हैं देखिए ना सर मीटिंग में नहीं है, प्लान नहीं दिखा, डेमो हाँ हूँ ही हूँ, पहले नॉर्मल होने दीजिए तब ना होगा, तो सिजेरियन करा दीजिएगा तो फिर तो दर्द हो जाएगा। नॉर्मिंग स्टेज थर्ड, चौथा परफॉर्मिंग स्टेज, तब परफॉर्म करने लगे। और अंतिम स्टेज को बोलते हैं एडजॉर्निंग स्टेज। जब आपकी टीम बड़ी होने लगेगी, जब आपका परिवार बड़ा होने लगेगा, कुछ चीजों को आपको स्थगित करना, एडजॉर्न का मतलब रोक देना, स्थगित करना। अजय जी की माता का देहांत, इतने क्लोजली हम लोग जुड़े हुए, टीम मीटिंग में ये बैठे हुए थे, अचानक से फोन आया, हम लोग सब लोग दौड़ के गए, खून से लथपथ हॉस्पिटल में भर्ती हुई, तमाम कोशिश की गई, नहीं बच सके। लेकिन इन्होंने अगले दूसरे तीसरे दिन से ही, हमको याद है इनकी माता जी के श्राद्ध में हम लोग इतने पारिवारिक जुड़े हुए हैं, इमोशनल हो जाते हैं। समस्तीपुर में गए, श्राद्ध चल रहा है, वहां भी एक आदमी फोन किया, सर हमको प्रोडक्ट नहीं मिला है। तो क्या कहते हैं, हम तो श्राद्ध में आए, मर्द बुड़बक कहेगा तुम हमसे प्रोडक्ट मांग रहे हो। ही सेड कि मिल जाएगा कल हम भेज देंगे। कुछ चीजों को एडजॉर्न करना पड़ेगा, गुस्से को एडजॉर्न करना पड़ेगा, गुस्से को स्थगित करना पड़ेगा। आप नहीं, you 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 forfeit some of your rights, आप कुछ अधिकारों को छोड़ देते हैं जब आप टीम के सदस्य, आप ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं। ये टीम बिल्डिंग का प्रोसेस।
टीम बिल्डिंग के प्रोसेस में एक चीज और बता देते हैं, फिर मैं लास्ट में कुछ महाभारत पर चर्चा करके, कुरान और गीता की चर्चा करके बात को समाप्त कर दूंगा। पांच सात मिनट और रुक जाइए, अगर ईश्वर की कृपा रही तो भगवान स्वयं अवतरित होंगे। ईश्वर को आना पड़ेगा, खुदा को आना पड़ेगा, गॉड को आना पड़ेगा, आशीर्वाद देना पड़ेगा, क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अनुसार आप सब लोग ये चाहते हैं कि आप सब लोग ग्रो करें। So stay tuned for five to seven minutes, देखिएगा चीजें कैसे बदली। तो मैं कह रहा था कि लीडरशिप का और टीम बिल्डिंग का जो सबसे बड़ी कला है, वह कला अगर आपको सीखना है तो एक सितार वादक से सीखिए। <clears throat> सितार में दो तरह के तार होते हैं। ऊपर वाले तार को मोटा मेन स्ट्रिंग बोलता है, स्ट्रिंग का मतलब तार, और नीचे छोटा तार होता है उसको बोलते हैं सिंपैथेटिक स्ट्रिंग, पतला तार होता है। अगर आप कोई सितार बजाते होंगे तो उनको आइडिया होगा। तो जब सितार बजाता है तो मेन उंगली से वो मोटा वाला तार को हिलाया जाता है, आवाज निकलती है, संगीत होता है। और कानी उंगलियां से हल्के हल्के नीचे वाला को हिलाया जाता है तो संगीत को और मधुर बना देता है। ये तो सामान्य सितार वादक का स्टाइल है, इसमें नया क्या है भाई? जो निपुण हो जाता है सितार वादक, जो परिष्कृत हो जाता है, आपके जैसा लीडर हो जाता है टीम में, वह अपने मेन उंगलियों से मेन सितार को जब छेड़ता है ना, उसके कंपन से, उसके स्पंदन से जो पतला वाला धागा है, पतला वाला तार है, वो अपने बज उठता है और उससे जो राग निकलता है, उससे जो सुर निकलता है, वो सरस्वती की बीना जैसा निकलता है। मधुर संगीत सुरमय हो जाता है। वही सुरमय संगीत आपको निकालना है। आपकी भी सधी उंगलियां डॉक्टर वीरेंद्र अगर तिमिर के साथ काम करेंगे, उसका इंपैक्ट डॉक्टर अली पर पड़ता है कि नहीं पड़ता? अगर पड़ता है, आपकी उंगलियां सद गई। अगर प्रदीप भागलपुर में काम कर रहा है, उसका असर मधुबनी में होने लगा, पड़ता है। अगर पूनम जी जम्मू में जाके काम कर रही है, सतीश के ऑर्गेनाइजेशन में असर पड़ गया, उंगलियां सद गई है। अगर सतीश बोध गया में काम कर रहा है, उसका असर रवि के यहां पड़ गया, कहलगांव में उंगलियां सद गई। अगर अलग जी भागलपुर में काम कर रहे हैं, नमिता फील कर रही है जमशेदपुर में, कुमुद जी फील कर रहे हैं जमशेदपुर में, उंगलियां सद गई। अंजनी जी सुन रहे हैं, सद गई। सील जी दिल्ली में काम कर रहे हैं, उसके नीचे स्पंदन हो रहा है। उमेश बाबू कॉलेज में किसी को प्लान दिखा रहे हैं, प्रमोद फील कर रहा है। अजय जी जमशेदपुर, अजय जी औरंगाबाद जाते हैं और उसका असर अगर नौगछिया में हो जा रहा है, अगर कहलगांव में हो जा रहा है, पीरपैंती में हो जा रहा है, तो उंगलियां सद गई। अगर राजीव मोहन सहाय काम करता है, नीचे असर होता है, उंगलियां सद गई। अगर प्राणवेश जी काम कर रहा है, उंगलियां सद गई। अगर सतीश काम कर रहा है, उंगलियां सद गई।
मैं किसी का नाम छोड़ना नहीं चाहता, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, इसी को बोलते हैं स्पंदन, लीडरशिप एंड टीम बिल्डिंग। दोस्तों <clears throat> याद रखिए, मैंने चर्चा की will, skill and refill. Refill क्या है? अपडेट। मैं लास्ट खत्म कर दे रहा हूं अपनी बात। मैंने अभी चर्चा की, फिर से आप देख लें, मैंने तीन चीज की चर्चा की थी। One day life will change, will, skill and refill. Will पर चर्चा हो गई, स्किल पर चर्चा हो रही है, सारी चर्चा हो गई। अब आइए रिफिल पर। रिफिल, पुनर्निर्माण, अपडेट करना, परिवर्तन सीखने की तैयारी करना। कहता है, ये आप शब्द देख रहे होंगे, pre mission and mission. Pre mission तीन महीने की कोचिंग हम लोग चला रहे हैं। ये तीन महीने में वह व्यक्ति मिशन गो प्लेटिनम इन बारह महीना के लिए तैयार हो जाएगा। यानी तीन महीना और बारह महीना, पंद्रह महीने में इस हॉल में बैठा हुआ छह परसेंट का व्यक्ति भी प्लेटिनम चला जाएगा। रिफिल, <clears throat> अरे भैया निर्जीव प्रिंटर में भी इंक भरना पड़ता है, निर्जीव मोबाइल को भी चार्ज करना पड़ता है, निर्जीव इन्वर्टर के बैटरी में भी पानी देना होता है, आपका पेट भी भूख मांगता है, खाना मांगता है, रिफिल कर। इसलिए याद रखिएगा, ये मिशन में क्यों काम करना जरूरी है, रिफिल करने के लिए। मिशन में अपडेट आप होते रहिएगा, क्योंकि हर बड़ी उपलब्धि, प्रगति, उन्नति और सफलता मिशन मोड में केंद्रित होकर काम करने से प्राप्त होता है। आप देखिए ना, स्पेस मिशन, कलाम साहब इस धरती पर नहीं रहे, हमारे राष्ट्रपति वैज्ञानिक स्पेस मिशन चलाए, मिसाइल मिशन चलाए, स्पेस में हिंदुस्तान का एक अलग आगाज हुआ। पोखरण विस्फोट किया गया, न्यूक्लियर पावर बना हिंदुस्तान, मिशन था। टेक्नोलॉजी मिशन, हिंदुस्तान सॉफ्टवेयर में दुनिया का अग्रणी है। स्पेस में आज की तारीख में यूरोप के सैटेलाइट को हम भेज रहे हैं, मिशन से हुआ। भारतीय सेना ने एक कमांडो का निर्माण किया, उसका नाम है मार्कोस। ये मार्कोस भारतीय सेना का वह कमांडो है जो किसी भी मिशन को पूरा कर सकता है। तो रिफिल में याद रखिए दोस्तों, हमारा प्री मिशन है। अगला प्री मिशन एक सितंबर से शुरू हो रहा है। अभी एक प्री मिशन चल रहा है, तो जब शुरू होगा तो एक सितंबर से दो चीज शुरू होगा। प्री मिशन जो छह परसेंट के लोग हैं उसमें आएंगे, और मिशन जो नाइन परसेंट हो गए, यानी सितंबर में एक प्री मिशन शुरू होगा और एक मिशन शुरू होगा, और एक मिशन ऑलरेडी चल रहा है। यानी ये रिफिल करने का नाम, आपको रिफिल करना होगा। और इसलिए याद रखिए, इस फॉर्मेट को हम लोग ने बनाया है। मैं जल्दी से अपनी बात को अब लास्ट फेज में समाप्त कर देता हूं। आपको लग रहा होगा कि साहब ये सब होगा, हमसे होगा, हम में ताकत है। अरे भैया ताकत तो तुम ही में है। महाभारत का अठारहवां अध्याय का श्लोक इकसठ कहता है, गीता अगर महाभारत का सार है तो गीता का सार चैप्टर अठारह का श्लोक इकसठ है।
ईश्वर सर्वभूतानां हृदयेषु अर्जुन तिष्ठति। भाम्रयम सर्वभूतानि यंत्रारूढ़ानि मायया। ये श्लोक कहता है कि ईश्वर सब में है, भगवान सब में है, अल्लाह सब में है। अगर भगवान का अंश हम हैं तो हम कैसे कमज़ोर हो सकते हैं? आप कैसे नहीं मिशन में कंप्लीट कीजिएगा? आप कैसे नहीं डायमंड जाइएगा? आप कैसे क्रोन नहीं, क्राउन नहीं जाइएगा? देखिए जरा खेल, मैं आपको ये तीन चीज़ दिखा रहा हूँ। यहाँ पढ़िए, कहता है, भगवान कहते हैं, कहीं कोई विरोधाभास नहीं है। ये महाभारत का, ये गीता का बीसवां श्लोक है, दसवें अध्याय का। अहम आत्मा गुडा के से सर्वभूता सय स्थित अहम आदित्य मध्यम च भूतानाम एवं च। कहता है, भगवान कहते हैं कि सृष्टि का आरंभ भी मैं ही हूँ, सृष्टि का मध्य भी मैं ही हूँ और सृष्टि का अंत भी मैं ही लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन, सृष्टि में हम ही हैं, लेकिन तुम मांगते हो कि नहीं, तुम विश्वास से मांगते हो कि नहीं, तुम पॉजिटिव वाइब्रेशन भेजते हो कि नहीं। ये देखिए बाइबल का है, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, ये बाइबल है। ये देखिए कुरान का पहला चैप्टर है, सूरह अल फतिहा, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा कृपाशील अत्यंत दयावान है। संपूर्ण प्रशंसा अल्लाह के लिए है जो संपूर्ण संसार का पालनहार है। आप जिस धर्म को मानते हो मुझको नहीं पता है, लेकिन गीता, रामायण, कुरान, बाइबल सब क्या कह रहा है कि हम ही हैं, हम ही हैं। तो भगवान अगर हर अंश में है, वही हमारा पालनहार है, तो फिर हम पीछे क्यों होंगे? जब ईश्वर ने हम सब की रचना की है और हम सबों में है, तो हम अपने पुरुषार्थ पर क्यों शक करते हैं? दोस्तों, यहाँ हम अपनी बात को बोल करके समाप्त करेंगे। अगर आप मिशन में आते हैं, प्री मिशन में आते हैं, सबसे पहले इस बिजनेस में कामयाब होना है, इस सिग्निफिकेंट बनना है, लोगों के सपने को स्पंदित करना है, लोगों के सपने को पूरा करना है, अपने लिए एक शानदार जीवन जीना है, लोगों को भी एक शानदार जीवन जीनाने के लिए सिखाना है, तो आपको यह समझना होगा, आपको यह जानना होगा कि आपकी चुनौतियाँ क्या हैं और आपके पास ताकत क्या है। क्योंकि जब तक आप चुनौतियों को नहीं जानिएगा तब तक आप अपने ताकत से उसको कंपेयर नहीं कीजिएगा।
जब महाभारत धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में युद्ध शुरू हुआ, देखिए ये चैप्टर एक श्लोक दो एक दो तीन चार क्या कहता है। क्यों आपको अपनी ताकत का विश्लेषण करना है? हर मिशन और हर उद्देश्य के लिए चुनौती और अपनी ताकत का विश्लेषण कीजिए। शक्ति आप में है, लेकिन उसको देखिए चुनौती क्या है। पहला श्लोक धृतराष्ट्र उवाच, धृतराष्ट्र बोलते हैं पहले श्लोक में, एक ही श्लोक धृतराष्ट्र का नाम है। इस श्लोक में कहते हैं धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। पूछते हैं धृतराष्ट्र संजय से कि संजय, धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में दोनों सेनाएं जो जुट गई है वो अभी क्या कर रही है, जरा हमको बताओ। मेरे पुत्र और पांडवों के बीच में जो सेनाएं सज गई क्या कर रहा है? अब देखिए संजय उवाच, संजय कहता है, देखिए यहाँ दुर्योधन यद्यपि हठी था, अधर्मी था, उसके कारण महाभारत हुआ, लेकिन देखिए वो एनालाइज कर रहा है कि मेरी सेना की क्या शक्ति है और पांडवों की सेना में क्या शक्ति है। क्योंकि जब तक आप चुनौतियों के शक्ति को एक्सेप्ट नहीं कीजिएगा, अपने ताकत पर आपको यकीन ही नहीं होगा। कहता है दृष्ट्वा तु पांडवानीकम व्यूढ़म दुर्योधनस्तदा आचार्य मुपसंगम्य राजा वचनम बप्रवीत। संजय कहते हैं कि हे महाराज, दुर्योधन बीच में आकर के और ये जो सेनाएं हैं उसको देख करके ये वचन कहते हैं। पश्चैतैवा पांडु पुत्राणाम आचार्य महति चमुम व्यूढ़म द्रुपद पुत्रेण तब शिष्येन धीमता। कहते हैं कि हे महाराज, वो इसके पास जा करके, द्रोणाचार्य के पास जा करके बोलते हैं कि आपके शिष्य द्रुपद के पुत्र धृष्टद्युम्न ने जो सेना सजाई है उसमें कौन-कौन लोग हैं? लिखते हैं भीम है, अर्जुन है, विराट है, द्रुपद है, काशीराज, कुंती भोज, ये सब लोग हैं। आपको समझना है कि आपकी सेना में कौन है, कौन है आपके साथ, आपके साथ कौन है? आपके साथ आप है, आपका धैर्य है, आपका पौरुष है, आपका पुरुषार्थ है, आपका टीम है, आपका अपलाइन है, आपका एमवे बिजनेस है, आपकी एमवे कंपनी, और सबसे बड़ा चीज आपका स्वयं का शौर्य है। ये सब आपके साथ। मित्रों, मैंने इसकी चर्चा आपको सिर्फ इसलिए की कि इसको समझने की जरूरत है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, उत्साह की जरूरत है, मोटिवेशन की जरूरत है। और ये उत्साह जब गिरता है तो बड़े-बड़े योद्धा को भी गिरा देता है। यह उत्साह जब गिरता है, जब नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो लोग घबरा जाते हैं, लोग छोड़ के भाग जाते हैं। और ये सब जगह हुआ है। जब महाभारत का हम अक्सर लोगों को चर्चा करते करते हम उत्साहित हो जाते हैं। जब महाभारत के युद्ध में दोनों सेनाएँ सजी और भीष्म पितामह जब अपने महाशंख बजाए तो शंख की आवाज़ से, ध्वनि से नगाड़े और बारह सिंघे जब बजे तो पांडवों में दहशत हो गया। उसको लगा कि बाप रे बाप, ग्यारह छुणी सेना, इतने महारथी, द्रोणाचार्य है, कर्ण है, अश्वत्थामा है, स्वयं भीष्म पितामह है, दुर्योधन है, दुशासन है, हम लोग तो घबरा गया। भगवान वहीं आते हैं और वो श्लोक है दस एक, बारह तेरह चौदह, कहते हैं यतः श्वेतेर हैर्युक्ते संदने स्थितो माधव पांडवश्चैव दिव्यो शंखौ प्रदत्मतु। भगवान कृष्ण एक दिव्य शंख के साथ, पाँच जन्य शंख के साथ दिव्य रथ से आते हैं, प्रकट होते हैं और अपना शंख बजाते हैं। दूसरा श्लोक है, पांच जन्यम ऋषिकेशो देवदत्तम धनंजय पौंड्र धद्मो महाकर्मा भीमकर्मा वृकोदर। भगवान कृष्ण का जो शंख था वो था ऋषि के यदि पांच जन्य, उसको बजाए भगवान। उसके बाद देवदत्त नामक शंख अर्जुन बचाया, पौंड्र नामक महाशंख भीम बजाया। अनंत विजय राजा कुंती पुत्रम युधिष्ठिर नकुल सह देवश्च सुघोष मणि पुष्पकौ। अनंत विजय नामक शंख बजाए युधिष्ठिर और नकुल और सहदेव मणिपुष्प नामक शंख बजाए। और जब यह शंख बजा तो चारों तरफ़ उत्साह का लहर हो गया, चारों तरफ़ उत्साह फैल गया, सबके बाजुओं में जो रक्त है वो गर्मी से खोलने लगा, उष्मा आ गया और अर्जुन के पास वो गांडीव, वो तुनीर से निकला हुआ वाण, उसके पास तो सब कुछ था, फिर क्यों डिमोटिवेटेड था? अर्जुन के पास दिव्यास्त्र थे, ब्रह्मास्त्र थे, पशुपातास्त्र थे, सब थे, फिर क्यों डिमोट था? आपके पास वो सब कुछ है। अरे आप तो सोच करके देखिए ना, कभी कहता है ना, एक शब्द है, मैं भूल रहा हूं उसका नाम, सिवरिंग उसको बोलते हैं। कहता है जब आपको यह सताए, जब आपका मोटिवेशन लेवल डाउन हो जाए, जब आपको लगे कि पता नहीं हम कैसे कर पाएँगे, तो आप अपने पौरुष को, पुरुषार्थ को याद कीजिए। और ये सब युग में हुआ है, सबके साथ हुआ है। अर्जुन के पास इतने बड़े बड़े अस्त्र, स्वयं भगवान के पास चक्र सुदर्शन था, फिर क्यों घबराया पांडव? इसलिए घबराया कि ये शाश्वत सत्य है, प्रकृत है, भगवान सबकी परीक्षा लेते हैं। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके तुनीर में कौन कौन वाण है। आपके तुनीर में पहला वाण आप खुद हैं।
क्यों? क्योंकि जहाँ आप खड़े हैं, जहाँ भी आप अभी स्थित हैं, आपने अपने पौरुष से, अपने पराक्रम से वो स्थिति प्राप्त की है। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, अपने ताकत पर आए हैं। अगर आप डॉक्टर इतनी बड़ी प्रैक्टिस कर रहे हैं, अपने ताकत पर हैं। अगर इंश्योरेंस में काम किया था, अपने ताकत पर है। अगर आप रेलवे में नौकरी कर रहे हैं, अपने ताकत पर हैं। अगर आप कोई कर्मचारी हैं, अपने पर हैं। अगर आप मॉल चलाते थे, वो पौरुष। तो पहली ताकत तुनीर का पहला बाण कौन है? आप खुद हैं। आपके तुनीर का ब्रह्मास्त्र कौन है? आपका अपलाइन और मेंटर। लेकिन फिर आप उस पर यकीन करते हैं, यकीन करते हैं कि नहीं। अब ब्रह्मास्त्र निकाल दिए, लग रहा पता नहीं मराएगा कि नहीं मराएगा। बिलीव, ब्रह्मास्त्र आपका अपलाइन मेंटोर है। आपके तुनीर में तीसरा बाण कौन है? वो कौन है दिव्यास्त्र, कौन है पशुपातास्त्र? वो दो शस्त्र हैं, प्री मिशन एंड मिशन। इसको आप हल्के में नहीं ले सकते। इस प्री मिशन में जो लोग हैं शामिल और जो लोग मिशन में हैं, ये उनको पता है कि उनका पौरुष, उनका पुरुषार्थ, उनकी ताकत, उनका हौसला, उनका मोटिवेशन किस चरम पर है। आप सोच करके जरा देखिए। तो आपके तुनीर में जो दिव्यास्त्र है, ब्रह्मास्त्र, पशुपातास्त्र है, वो प्री मिशन और मिशन। और सबसे चीज, सबसे अंतिम में जिसको बोलते हैं ना, भगवान कृष्ण बोलते हैं कि वज्रों में, शस्त्रों में वज्रास्त्र सबसे बड़ा होता है, नदियों में, जलाशयों में सबसे बड़ा समुद्र होता है, पक्षियों में गरुड़ सबसे बड़ा होता है, जलचर में मगरमच्छ सबसे बड़ा होता है, स्थावरों में हिमाचल, हिमालय सबसे बड़ा होता है, सबसे ऊंचे शिखंड में मेरु पर्वत है। तो आपके पास सबसे बड़ा क्या चीज है? वो कौन सा चीज है जो आपके पास सर्वश्रेष्ठ है? वो कौन सा तुनीर में बाण है जो अचूक है? और वो है ईश्वर की शक्ति, वो है लॉ ऑफ अट्रैक्शन। ये सारे शस्त्र धरे के धरे रह जाते यदि भगवान कृष्ण चक्र सुदर्शन लेकर और भगव और महावीर हनुमान जी ध्वजा पर खड़ा नहीं होते, तो आपके पास ईश्वर की वही शक्ति है। लेकिन दिक्कत यह है कि क्या आप उस ऐश्वर्य शक्ति को पहचानते हैं? क्या उस ऐश्वर्य शक्ति से आप प्रेरित है? अगर है, कोई नहीं रोक सकता है। दोस्तों, मैं अपनी बात को यहीं समाप्त कर देता हूं। मैंने आपसे कमिटमेंट किया था, मैं सिर्फ एक वचन बोल करके अपनी बात को खत्म कर देता हूं। बस सुबह उठिए, कल सुबह, कल की सुबह सूर्योदय की पहली किरण नवजीवन का संचार लेकर के आएगी। खड़ा होइए, हाथ जोड़िए, जिस इष्ट को आप प्रणाम करते हैं, माता पिता, सूर्य, अल्लाह, अकबर, गॉड, जीसस, कृष्ण, जिसको भी है उसको थैंक यू बोलिए कि हे ईश्वर, इस सृष्टि में आपने मुझको भेजा है, यह मनुष्य की काया दी, इस काया में हृदय दिया और हृदय में सपने दिए। प्रणाम कीजिए, थैंक यू बोलिए उसके लिए जो आपने आपके पास है। आइंस्टाइन बोलते थे कि एक दिन में एक हजार बार हम थैंक यू बोलते थे जब उनको नोबेल पुरस्कार मिला। जो आपके पास उपलब्धि है, आप डॉक्टर है इतने बड़े, थैंक यू बोलिए। आपका इतना बड़ा बिजनेस है, थैंक यू बोलिए। आप किसी पद पर वीडियो बने हुए हैं, थैंक यू बोलिए। आप किसी नौकरी से रिटायर कर गए, थैंक यू गॉड, हम रिटायर कर गए। मैं रेलवे में नौकरी करता हूं, मैं यहाँ नौकरी करता हूं, मैं ये करता हूं, मैं हाउस वाइफ हूं, हाउस हस्बैंड हूं, स्टूडेंट हूं, प्रोफेसर हूं, जो भी हूं, थैंक यू बोलिए और उठिए और कल का सुबह आपका इंतजार कर रहा है। One day your life will change. दोस्तों, आपका समस्त जीवन खुशियों से भर जाएगा, आपकी समस्त इतिहास बदल दीजिएगा, आपका जीवन एक शौर्य का गाथा होगा जहां हजारों लाखों लोगों का जीवन प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आप बदल देंगे। मैं इन्हीं शब्दों के साथ पुनः ईश्वर को नमन करता हूं और पुनः प्रार्थना करता हूं कि हे ईश्वर, हे खुदा, हे गॉड, हे परमपिता दयालु, आप आइए और हम सबको आशीष दीजिए, क्योंकि हमारे पास जो शक्ति है वो शक्ति बगैर आपके आशीर्वाद का कुछ नहीं हो सकता। आइए उस परम पिता को प्रणाम करते हुए आज इस मीटिंग का समापन करते हैं। आप सबसे बहुत अच्छा लगा। कल मैं भागलपुर आ रहा हूं, फिर लोगों से बात करूंगा और एक अगस्त से नई इबारत लिखी जाएगी और एक सितंबर से इस महायुद्ध का प्रारंभ होगा। सैनिक, पैदल, घुड़सवार, रथी, महारथी, अतिरथी, सब लोग अपने अपने वाहन पर अपने अपने शस्त्रों के साथ निकल जाएंगे और 2022-23 का युद्ध हम लोग जीतेंगे और हम लोग सब लोग diamond crown, founder crown, founder crown ambassador जाएंगे। संसार को बदलेंगे, लोगों में खुशियां बिखेरेंगे, लोगों के सपने पूरा करेंगे। थैंक यू सो मच। नमस्कार। Go diamond. Thank you so much. Good night.
Thank you, thank you so much. Oh my God, oh my God, इससे शानदार सत्र तो कुछ और हो ही नहीं सकता था। आप देख रहे हैं हर एक व्यक्ति जो स्क्रीन पे मौजूद है वो तालियां बजा रहा है। 300 से ज्यादा मैसेजेज आ गए हैं, 400 से ज्यादा लोग अभी भी मौजूद हैं और मुझे मालूम है ये जो 400 लोग मौजूद हैं कल अपने प्लेटिनम लीडर को फोन करेंगे, कल वो पूछेंगे कि ये प्रीमिशन क्या है, इस प्रीमिशन में कैसे शामिल होते हैं, 1 अगस्त से जाना है तो मुझे जुलाई में क्या करना होगा, अगस्त में मुझे क्या करना होगा ताकि मैं 1 सितंबर से प्रीमिशन में जा सकूं। हर एक व्यक्ति अपने प्लेटिनम से पूछेगा और 1 तारीख से लग जाएगा। इससे शानदार सत्र कुछ हो ही नहीं सकता था। Thank you so much, we are blessed to be part of your organisation and हम आपको सच में तहे दिल से धन्यवाद देते हैं, आपने हमारे जीवन में जो परिवर्तन किया है। Thank you so much, good night, good night everybody.